अगर मैं आपको बोलूं कि जिस कमरे में आप इस वक्त बैठे हुए हैं उस कमरे के अंदर या कमरे के बाहर भी अगर हैं तो जो भी चीजें आप अपने आसपास देख रहे हैं उसमें से 90 से ज्यादा प्रतिशत चीजों के अंदर आपको Carbon मिलने वाला है। अगर आप घर के अंदर हैं तो लकड़ी आपके घर में होगी होगी, उसके अंदर Carbon है, प्लास्टिक के अंदर Carbon है, हवा में Carbon डाइऑक्साइड के फॉर्म में Carbon है, ग्रेफाइट में Carbon है, डायमंड में Carbon है, Carbon ही Carbon है, इंसान के अंदर Carbon है, इंसान के कपड़े के अंदर Carbon है, इंसान के नाखून के अंदर Carbon है, डीएनए में Carbon है, Carbon ही Carbon है बच्चों हर जगह। इसीलिए एक चैप्टर बनाया गया है Carbon कंपाउंड के ऊपर, जिसमें हम लोग Carbon के बारे में पढ़ने वाले हैं, डायमंड, ग्रेफाइट, उसके एलोट्रॉप्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, लुईस डॉट स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने वाले हैं, उसके कंपाउंड जैसे हेलो एल्केन, अल्कोहल, अल्कोहल जो आप ये सोच रहे हो ये वाली अल्कोहल नहीं, दूसरी अल्कोहल के बारे में पढ़ने वाले हैं और बहुत कुछ। तो पूरा One Shot लेके आए हैं Carbon कंपाउंड का, एंड तक देखना एक एक टॉपिक। जैसे आपको हर जगह Carbon अभी नहीं दिख रहा है ना, देखना शुरू हो जाएगा। चलिए science and fun 9 10 channel पे Carbon कंपाउंड शुरू करते हैं। सभी को नमस्कार, स्वागत है आप सभी का science and fun पे, जहां पे टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। एंड फाइनली सबसे ज्यादा अवेटेड चैप्टर जिसका सबसे ज्यादा इंतजार था आप लोगों को, वो है carbon and its compound. Carbon and its compound की डिमांड बहुत ज्यादा थी, इतनी ज्यादा कि मैं इंस्टाग्राम पे कोई फोटो डाल दूं, इंस्टाग्राम पे कोई पोस्ट कर दूं, मैं कम्युनिटी पोस्ट कर दूं, इवन अपनी बीवी के साथ भी फोटोज डाल रहा हूं तो वहां पे भी नीचे लिखा आ रहा है कि सर Carbon इट्स कंपाउंड करा दीजिए। तो फाइनली आज हम लोग Carbon इट्स कंपाउंड के लिए मिले हैं। Carbon इट्स कंपाउंड को हम लोग One Shot में कंप्लीट करेंगे। ये One Shot वीडियो होगी तो बड़ी, लेकिन इस चैप्टर को हम One Shot में इसलिए कंप्लीट करने वाले हैं क्योंकि इसकी डिमांड बहुत ज्यादा है। अब मैं इसको अगर 3 लेक्चर, 4 लेक्चर, 5 लेक्चर में आपको डिलीवर करता हूं तो ऑटोमेटिकली फिर आपके लिए वो और लेट होता रहेगा। भले आप इसको 3-4 हिस्से में देख लें, लेकिन हम इसको One Shot में आप तक डिलीवर कर रहे हैं। एक एक टॉपिक को बहुत बारीकी तरीके से पढ़ाया जाएगा because ये चैप्टर है ही बहुत बारीक। आप ऐसा कह सकते हैं कि आपकी लाइफ में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की शुरुआत इस चैप्टर से होती है। मैंने आप लोगों को बहुत बार पहले बता रखा है कि जो हमारी केमिस्ट्री होती है उसकी 3 ब्रांचेज होती हैं। अगर हम मोटा-मोटा बात करें तो जो हमारी केमिस्ट्री होती है, हमारी केमिस्ट्री की 3 ब्रांचेज जो हैं वो रहती हैं। एक ब्रांच होती है हमारे पास फिजिकल केमिस्ट्री की। फिजिकल केमिस्ट्री में हम लोग पढ़ते हैं फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में। इसका मतलब क्या होता है भाई, फिजिकल केमिस्ट्री में हम लोग फिजिकल प्रॉपर्टीज के बारे में पढ़ते हैं, which means, अ, अगर मैं आपको 9th क्लास याद दिलाऊं तो 9th क्लास में हमारे पास 4 चैप्टर हुआ करते थे, atoms and molecule, structure of atom, matter in our surrounding और is matter around us pure. ये चारों के चारों चैप्टर हमारे फिजिकल केमिस्ट्री के थे। अगर आप याद करें तो इन चारों चैप्टर में से एक भी चैप्टर के अंदर आपने कोई केमिकल रिएक्शन नहीं पढ़ी, या अगर पढ़ी भी होगी तो किसी और पर्पस से पढ़ी होगी, याद करने के पर्पस से कोई केमिकल रिएक्शन आप लोगों ने नहीं पढ़ी।
क्योंकि वो फिजिकल केमिस्ट्री के चैप्टर थे। याद करेंगे, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री सेकंड केमिस्ट्री होती है। फिजिकल केमिस्ट्री में physical properties, melting point, boiling point, उनका नेचर, उनकी स्टेट, है ना, एटम के बारे में स्ट्रक्चर पढ़ रहे हैं, आइसोटोप्स पढ़ रहे हैं, आइसोबार पढ़ रहे हैं, that is basically known as physical chemistry. मतलब हम केमिकल प्रॉपर्टीज पे बात नहीं करते हैं। फिर आते हैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम लोग ऑब्वियसली बात है फिजिकल थोड़ा कम, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टीज पे डील करते हैं, और वो भी किन की केमिकल प्रॉपर्टीज पे डील करते हैं, इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो हम लोगों ने बनाए होते हैं। अब अगर हम ज्यादातर जो हमने बनाए होते हैं, अब जैसे कि अगर हम बात करें अभी तक हमने कौन कौन से चैप्टर इस टेंथ क्लास में पढ़ लिए होंगे, आप लोगों ने केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन पढ़ लिया, एसिड बेसिस एंड सॉल्ट पढ़ लिया, और मेटल्स एंड नॉन मेटल भी पढ़ लिया। तो इन तीनों चैप्टर्स के अंदर बेसिकली अगर देखा जाए तो वो तीनों के तीनों चैप्टर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ही हैं, ठीक है जी। लेकिन आपने अपनी लाइफ में आज तक ऑर्गेनिक केमिस्ट्री नहीं पढ़ी होगी, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जीवन यहीं से शुरू होता है। आप ऐसा कह सकते हो कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की ए बी सी डी आप यहां से पढ़ने वाले हो। जैसे आप सोचो, आप इंग्लिश का वो दिन, इंग्लिश की क्लास का वो दिन जब आप लोगों ने ए बी सी डी को पढ़ा था, वो पहला दिन था जहां आपने ए बी सी डी की शुरुआत की, और आज देखो कहां तक पहुंच चुकी है ए बी सी डी, अंग्रेजी कहां तक पहुंच चुकी है। कोई इंसान इस अपने जीवन में ऐसा बोल सकता है कि मैंने अपने जीवन में सारी की सारी अंग्रेजी पढ़ ली? No, never, too much English. कोई नहीं कह सकता इस दुनिया में ऐसा कि मैंने अपने जीवन में सारी की सारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पढ़ ली। बिल्कुल ऐसे ही थोड़ा सा आइडिया देता हूं, टेंथ क्लास में ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का एक चैप्टर है, छोटा सा इंट्रोडक्शन है। इलेवेंथ क्लास में अगर आप Science लेते हैं, केमिस्ट्री पढ़ते हैं, तो दो चैप्टर आपके ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के आएंगे। ट्वेल्थ क्लास के अंदर आपके पास चार बायोमोलिक्यूल्स को भी इंक्लूड कर लें, छोड़ दो, पांच चैप्टर हमारे पास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के आने वाले हैं। मतलब इमेजिन that, पांच चैप्टर, चौदह में से पांच चैप्टर सिर्फ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के ऊपर होंगे। तो आप समझो, अच्छा, और ऐसा नहीं है कि आप ट्वेल्थ में पांच चैप्टर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के पढ़ लोगे दुनिया की सारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपको आ गई। No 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 no. इस दुनिया में अगर कोई ऐसा कह रहा है कि उसे सारी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आती है तो वो आपको पागल बना रहा है, वो आपसे झूठ कह रहा है। यह पॉसिबल ही नहीं है। दुनिया में सबको ऑर्गेनिक केमिस्ट्री सारी आ जाए ये हो नहीं सकता। वैसे तो कोई भी पढ़ाई नहीं, लेकिन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इतना वास्ट कंसेप्ट होता है कि अपने जीवन में कोई भी इसको एक बारी में पूरा नहीं पढ़ सकता। ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी, पहली बात। दूसरी बात, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम पढ़ते किसके बारे में? तो ऑब्वियसली बात है, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम पढ़ते हैं Carbon के बारे में, Carbon and its compounds के बारे में। तो Carbon के बारे में हमने पूरी की पूरी एक ब्रांच बना डाली।
मतलब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री अलग है, फिजिकल केमिस्ट्री अलग है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में हम सिर्फ Carbon और उसके कंपाउंड्स के बारे में बात करते हैं। तो ऐसा क्या खास है Carbon के बारे में कि इसके ऊपर पूरी एक ब्रांच बना दी? ऐसा क्या खास है इस एलिमेंट के अंदर? दुनिया में तो और भी एलिमेंट्स हैं, हाइड्रोजन भी तो है, सोडियम भी तो है, क्लोरीन भी तो है, इन सब में ऐसा क्या नहीं है जो Carbon के पास है कि इसके ऊपर हमने पूरा का पूरा एक चैप्टर बना दिया भाई। ये आपको इस चैप्टर में समझ में आएगा। पूरा का पूरा एक चैप्टर तो छोड़ो, पूरी की पूरी एक ब्रांच बना दी हमने, Carbon and its compound. एक छोटा सा आइडिया देता हूं बस, ताकि आपको चैप्टर को चैप्टर को पढ़ने की फील नहीं आएगी जब तक। मैं हमेशा से बोलता आया हूं वाई, हर चीज के आगे वाई डालने की आदत डालो। हमेशा आपको वाई के आंसर नहीं मिलेंगे, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में आप वाई के आंसर की तलाश में उस चैप्टर को, उस टॉपिक को इंटरेस्टिंग बना देंगे। तो एक सवाल उठाते हैं अपने आप से कि वाई एक चैप्टर जो कि Carbon एंड कंपाउंड, मतलब वाई एक पूरा का पूरा चैप्टर Carbon के ऊपर, ऐसा क्यों? या पूरा का पूरा चैप्टर छोड़ दो, पूरी की पूरी ब्रांच क्यों एक चैप्टर के ऊपर? इसको जरा समझते हैं। सबसे पहली बात तो मैं आपको इतना कहना चाहूंगा कि आप अपने आसपास, अपने कमरे में जहां पे भी आप बैठे हैं, एक बार नजर घुमाएं और देखें जो जो चीजें आपको अपने आसपास दिख रही हैं उनमें उनमें कहां कहां पे Carbon है। तो मैं कहूंगा अगर अपने आसपास आपको सौ चीजें दिख रही हैं तो मैं गारंटी से कह सकता हूं नब्बे में या उससे ऊपर आपको Carbon दिखेगा। इस स्टाइलस के अंदर Carbon है, प्लास्टिक का बना हुआ है। हमारा शरीर Carbon का बना हुआ है, डीएनए, आरएनए, प्रोटीन्स, इन सब के अंदर Carbon होता है। ग्लूकोज, सुक्रोज, स्टार्च, इन सब के अंदर Carbon, मसल फाइबर Carbon है। आ, मैंने जो कपड़े पहन रखे हैं इसके अंदर अगर ये ऊन का है या कॉटन का है या जिसका भी है, इसमें Carbon है। इस कमरे में स्टायरोफोम लगा हुआ है, थर्मोकॉल लगा हुआ है, वो भी सारा का सारा Carbon है। इस कमरे में प्लास्टिक जितना है वो सारा Carbon है। हवा के अंदर Carbon डाइऑक्साइड है, उसके अंदर Carbon है। प्लांट्स के अंदर क्लोरोफिल से जो खाना बनाता है, फोटोसिंथेसिस करते हैं, ग्लूकोज बनता है, उसके अंदर Carbon है। मतलब Carbon हर जगह है भाई, और इसी कारणवश Carbon के ऊपर पढ़ाई करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। अब इस चैप्टर में एक देखो, एक एक बेसिक पॉइंट अगर हम लोग बनाएं कि Carbon के बारे में हम लोग क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, एक प्लान बना लें। तो सबसे पहले हम लोग Carbon के बारे में पढ़ेंगे थोड़ा सा इंट्रोडक्शन, फिर हम पढ़ेंगे कि Carbon के इतने सारे कंपाउंड्स क्यों हैं, फिर हम लोग पढ़ेंगे कि Carbon के आ, क्या क्या इस दुनिया में एलोट्रॉप्स हैं, यानी क्या क्या रूप में Carbon पाया जाता है। फिर हम लोग पढ़ेंगे Carbon के कंपाउंड, जिनको ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बोलेंगे, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की शुरुआत वहां से होगी बेसिकली। और फिर हम लोग Carbon के कंपाउंड्स की कुछ बेसिक रिएक्शंस के बारे में बात करेंगे, ठीक है। और फिर डेली लाइफ में Carbon को घुसेड़ देंगे। ये हमारे इस चैप्टर का बेसिक बेसिक प्लान रहेगा, ठीक है जी। और हम यहाँ पे कुछ चीजों को आ, अपने आसपास की चीजों से कंपेयर करके समझेंगे और कुछ Carbon से रिलेटेड शॉर्ट्स इस चैनल पर डालेंगे ताकि आप Carbon को लेके थोड़ा सा विजुअलाइजेशन भी करो, बिकॉज चीजों को प्रैक्टिकली पढ़ना बहुत जरूरी है। तो Carbon को लेके कुछ शॉर्ट्स डालेंगे इस चैनल पे जो आपको देखने होंगे।
और आप इस चैप्टर को, इन चीजों को और समझ पाएंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ये क्या बना हुआ है इसको भी हम छोड़ देते हैं, इसके ऊपर अभी हम बात नहीं करते हैं, अभी हम धीरे धीरे बात करेंगे। बट हाँ, अगर मैं ऐसे बात करूं कि Carbon का इंट्रोडक्शन ले लेते हैं थोड़ा सा, कि Carbon के बारे में हम बेसिक बेसिक बात क्या जानते हैं। सबसे पहली बात, Carbon एक नॉन मेटल है। I hope आप सब जानते हो कि Carbon एक नॉन मेटल है। I hope सब जानते हो Carbon एक नॉन मेटल है, मेटल नहीं है, ठीक है ना। दूसरी बात, इसका जो सिंबल है वो सी है। इसका एटॉमिक नंबर सिक्स है, मतलब कि इसके पास सिक्स इलेक्ट्रॉन्स और सिक्स प्रोटॉन्स है, है ना भाई, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और अगर उस हिसाब से इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की जाए तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन किस प्रकार आएगी भाई, के में दो इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे और एल में चार इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे, तो कुल मिला के इसके पास छह इलेक्ट्रॉन हो गए। अब अगर इसके लास्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन आ गए, चार, तो भाई साहब हो गई एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम। प्रॉब्लम क्या हो गई, चार इलेक्ट्रॉन आपको पता है लेना भी बहुत मुश्किल होता है और चार इलेक्ट्रॉन देना भी बहुत मुश्किल होता है। जिसके आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, आपको पता है ना, वो एक ले लेता है, like chlorine, like bromine, like iodine, like fluorine, इनके आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये बहुत आसानी से एक इलेक्ट्रॉन लेके अपना ऑक्टेट भर लेते हैं। वहीं पे अगर बात करें सोडियम की, तो उसके आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन होता है, टू एट वन ग्यारह, तो वो एक इलेक्ट्रॉन दे देता है, तो उसके लिए एक इलेक्ट्रॉन देना बहुत आसान है। लेकिन यहां पे एक प्रॉब्लम ये आ गई है कि जो Carbon है उसके पास लास्ट वाले शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, and due to the presence of four electrons वो ना तो चार इलेक्ट्रॉन दे पाता है और ना ही चार इलेक्ट्रॉन ले पाता है, जिसकी वजह से इस चैप्टर के अंदर हम लोग पढ़ेंगे। अभी तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं, देखो कि इसकी जो वैलेंसी है वो फोर है, अभी तो हम लिख रहे हैं प्लस माइनस फोर, अभी तो हम ऐसे लिख रहे हैं कि चार दे भी सकता है, चार ले भी सकता है, लेकिन आगे जाके आपको समझ में आएगा कि एक्चुअली में ना तो ये इलेक्ट्रॉन लेता है ना तो ये देता है, ये इलेक्ट्रॉन शेयर करता है। Carbon शेयर इलेक्ट्रॉन। इससे पहले एक चैप्टर पढ़ा है हमने, आप सबने पढ़ा होगा I hope, metals and non metals. तो मेटल्स एंड नॉन मेटल में हम लोगों ने ये पढ़ा है कि आयोनिक बॉन्ड क्या होता है, जिसमें इलेक्ट्रॉन एक एटम दूसरे को देता है। तो एक की वैलेंसी प्लस होती है जिसको अपने इलेक्ट्रॉन देने होते हैं, और एक की वैलेंसी माइनस होती है जिसको अपने इलेक्ट्रॉन, जिसको दूसरे से इलेक्ट्रॉन लेने होते हैं। जैसे NaCl के बीच में अगर आपको याद हो तो एक कंपाउंड बना था, तो NaCl में क्या हुआ था, Na ने इलेक्ट्रॉन Cl को दे दिए थे, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो गए थे। लेकिन यहां पे ऐसा नहीं होगा, इस चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे, इसी One Shot में ही पढ़ेंगे कि Carbon शेयर्स इलेक्ट्रॉन, यानी Carbon इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है, Carbon इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है, ये डोनेट नहीं करता, ये एक्सेप्ट नहीं करता जनरली। अगर Carbon के दुनिया में सौ कंपाउंड्स हैं तो वो उन्हें शेयर करेगा। अब आप कहोगे शेयर करने का मतलब क्या होता है, वो आपको हम बताएंगे। और शेयर करने से जो बॉन्ड बनते हैं वो नए प्रकार के बॉन्ड होते हैं, उन्हें कोवेलेंट बॉन्ड्स कहते हैं। अभी तक हम आयनिक बॉन्ड जानते हैं, आयनिक बॉन्ड में कोई किसी को इलेक्ट्रॉन देता है, लेकिन कोवेलेंट बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन्स जो है वो शेयर होते हैं, ठीक है ना, वो हम पढ़ेंगे।
और Carbon टेट्रावेलेंट है, मतलब कि इसकी वैलेंसी फोर है। टेट्रावेलेंट का मतलब है चार बॉन्ड बना सकता है। अब अगर आप ध्यान से यहाँ पे देखें, ये मैं मिटा दूँगा, पर अगर आप ध्यान से देखें तो ये बीच में हमारे पास ये Carbon है, मान लो, मान लो ये Carbon है, तो Carbon जो है वो चार बॉन्ड बनाता है क्योंकि उसकी वैलेंसी चार है, उसको चार बॉन्ड बनाना है। अब वो बॉन्ड आयनिक होगा या कोवेलेंट होगा, मैंने आपको बताया ना, इस पे अभी ध्यान मत दो आप, आयनिक और कोवेलेंट की बात आगे करेंगे, लेकिन अभी आप इतना ध्यान दो कि Carbon को अपने आप को खुश रखने के लिए, अपने आप को स्टेबलाइज रखने के लिए आपस में ही या किसी और एलिमेंट्स के साथ चार बॉन्ड बनाने होते हैं। अब आप देख सकते हैं अगर ये Carbon है तो इसने एक बॉन्ड यहाँ पे किसी एक एटम से बनाया हुआ है जो कि कोई भी हो सकता है, इसने एक बॉन्ड इस एटम के साथ बनाया हुआ है जो कि कोई भी हो सकता है, इसने एक बॉन्ड इस वाले एटम के साथ बनाया हुआ है जो कि कोई भी हो सकता है, और इसने एक बॉन्ड इस वाले एटम के साथ बनाया हुआ है जो कि कोई भी हो सकता है। तो कुल मिला के Carbon ने यहाँ पे चार बॉन्ड बनाए हुए हैं और जो भी चार बॉन्ड बनाता है उसको हम टेट्रावेलेंट कहते हैं। तो carbon forms four bonds, that is why carbon is tetravalent. और अभी आपको चार बॉन्ड बनाने की ताकत का अंदाजा थोड़ी देर में होने वाला है कि चार बॉन्ड बनाने की ताकत क्या है। ठीक है जी, चलो फिलहाल बात करते हैं why, uh, there are, why there are, why there are large number of carbon compounds. इस दुनिया में Carbon के बहुत सारे कंपाउंड्स क्यों हैं, मतलब इसका क्या हुआ, आओ जरा समझें। अगर मैं ऐसे बोलूं, एक रफ आइडिया, प्लीज वैल्यूज पे नंबर्स पे मत जाना आप, बट अगर मैं ऐसे बोलूं कि let us suppose इस दुनिया में 118 एलिमेंट है, यार ऐसे मान लो आप 120 और 122 में मत लड़ना, ठीक है ना, वो चल ऊपर नीचे चलता दो चार, मान चलो 120 एलिमेंट मान लेते हैं इस पूरे ब्रह्मांड में। अब 120 एलिमेंट में Carbon को आप हटा दो तो जितने कंपाउंड्स 119 एलिमेंट्स बना रहे हैं उससे ज्यादा कंपाउंड Carbon बना सकता है। ओ my God, मैंने आपको क्या बोला यार, मैंने आपको बोला आप अपने कमरे में ना नजर घुमाओ ऐसे करके। अब अगर आप अपने कमरे में नजर घुमाओगे तो आपको दुनिया में, आपके कमरे में, दुनिया तो बहुत बड़ी होगी, अपने कमरे में जितनी भी चीजें दिख रही है ना, मैं कह रहा हूँ 100 में से 90 से ज्यादा चीजों के अंदर आपको Carbon दिखेगा। बस देखने की निगाह होनी चाहिए। दुनिया में जितने भी पॉलीमर्स होते हैं, पॉलीमर्स, उन सब में Carbon होता है, मोस्ट ऑफ देम में। जितने भी प्लास्टिक होते हैं उन सब में Carbon होता है, जितने भी लिविंग बॉडी। तो यार Carbon के इतने सारे कंपाउंड्स क्यों हैं, क्या रीजन है कि Carbon छाया हुआ है? दो मेन रीजन है। पहला रीजन है कि Carbon इज टेट्रावेलेंट और वो चार बॉन्ड बनाता है। अब आप कहोगे इससे क्या हुआ? देखो भाई, मैं इस पॉइंट को सिर्फ ऐसे बोल के भी निकल सकता हूँ कि Carbon चार बॉन्ड बनाता है जिसकी वजह से इसके सारे बहुत सारे कंपाउंड्स बनते हैं। बट आप सोच रहे होंगे कि भाई इससे क्या होगा, तो और मैं समझाए, मुझे पता है One Shot है, लेकिन One Shot भले ही थोड़ा सा बड़ा हो जाए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। टॉपिक को बिना ढंग से पढ़ाए आगे नहीं बढ़ सकते, टॉपिक को फील किए बगैर आगे नहीं बढ़ सकते।
आओ जरा एक खेल खेलते हैं। मान लेते हैं आपको मैं एक एलिमेंट देता हूं सोडियम। बहुत अच्छा खेल है ये, खेल आपको इस पॉइंट के बारे में सारे रहस्य खोल देगा। मान लो मैं आपको एक एलिमेंट देता हूं सोडियम, और सोडियम के साथ मैं आपको देता हूं क्लोरीन, और क्लोरीन के साथ मैं आपको देता हूं हाइड्रोजन, ठीक है। वहीं पे मैं आपको Carbon के साथ भी देता हूं क्लोरीन और देता हूं हाइड्रोजन। आप कितने मर्जी सोडियम, कितने मर्जी क्लोरीन और कितने मर्जी हाइड्रोजन इस्तेमाल करो, आपको सोडियम के कंपाउंड्स बनाने हैं। तो आप कितने कंपाउंड्स बना पाओगे? हाँ सर, आप सिर्फ दो कंपाउंड बना पाओगे। पहला होगा NaCl और दूसरा होगा NaH। आप एक बार Na को Cl से लगा दोगे और एक बार Na को H से लगा दोगे, और क्या ही करोगे आप, और क्या ही करोगे आप, और तो कोई ऑप्शन ही नहीं है आपके पास। दो कंपाउंड बना सकते हो आप using these three elements and sodium आना जरूरी है। ऑब्वियस बात है कि HCl भी बनेगा, लेकिन मैंने बोला है सोडियम के कंपाउंड बनाने, तो एक NaCl है और एक NaH है। अब रीजन बीइंग because Na जो है ना वो एक बॉन्ड बनाता है, एक बॉन्ड बना के ऐसे स्टेबलाइज हो जाता है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे Carbon की बात करूं तो Carbon फॉर्म्स फोर बॉन्ड। अब सुनना ध्यान से, वो चारों जगह हाइड्रोजन लगा ले, एक कंपाउंड बन गया। वो तीन जगह हाइड्रोजन लगाए और एक जगह क्लोरीन लगाए, दूसरा कंपाउंड बन गया। अब आप समझ गए होंगे। वो तीन जगह के बजाय दो जगह अब क्या लगा दे, हाइड्रोजन, और दो जगह क्या लगा दे, Cl। और आप समझ जाओ, वो एक जगह हाइड्रोजन लगाए और तीन जगह क्या लगा दे, Cl। और ऐसे बच्चों वो तीनों जगह, सॉरी चारों जगह Cl लगा दे। अब आप बताओ मुझे, यूजिंग तीन एलिमेंट्स और Carbon का आना अगर जरूरी हो तो हमारे पास एक, दो, तीन, चार, पांच कंपाउंड बन सकते हैं। वहीं पे sodium can only form two compounds. ये तो मैंने अभी आपको एक रीजन दिया है और ये बड़ा रीजन भी नहीं है। बड़ा रीजन तो सेकंड वाला है कि Carbon के इतने सारे कंपाउंड्स क्यों हैं। बड़ा रीजन तो ये है कि Carbon के इतने सारे कंपाउंड्स क्यों हैं। लेकिन फर्स्ट रीजन भी बहुत बड़ा रोल अदा करता है, जो कहता है Carbon is tetravalent. Carbon के पास चार बॉन्ड बनाने की ताकत है और आप देख सकते हो चार बॉन्ड बनाने की वजह से ऑटोमेटिकली आप ज्यादा नंबर ऑफ कंपाउंड्स बना पाओगे, आपके पास ऑप्शन ज्यादा होंगे, आपके पास प्रोबेबिलिटी ज्यादा होगी to form more number of bonds. तो that is why carbon forms इतने सारे कंपाउंड्स। बट ये मेन रीजन नहीं है, मेन रीजन कुछ और है और वो है carbon shows property of catenation. Carbon catenation की प्रॉपर्टी शो करता है, which is property of self image कह लो और सेल्फ लिंकेज कह लो। प्रॉपर्टी ऑफ सेल्फ लिंकेज कहना सही है।
एक second, property of self linkage, ये वर्ड जो है वो सही है, प्रॉपर्टी ऑफ सेल्फ लिंकेज। अब प्रॉपर्टी ऑफ सेल्फ लिंकेज की ताकत आपको अंदाजा भी नहीं है, Carbon के पास सबसे ज्यादा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, Carbon के इतने सारे कंपाउंड्स बनने का मेन रीजन कैटिनेशन है। अब कैटिनेशन क्या होता है? कैटिनेशन का मतलब होता है एक दूसरे के साथ जुड़ने की ताकत, अपने ही आप से, अपने ही आप जैसे एलिमेंट्स के साथ जुड़ने की ताकत। अब सुनना क्या, अगर मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले Carbon, हाइड्रोजन और क्लोरीन दिया था ना, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको Carbon, हाइड्रोजन और क्लोरीन दिया था। अब ये Carbon, हाइड्रोजन और क्लोरीन, ये तीन एलिमेंट्स जो हमारे पास हैं, इन्हीं तीन एलिमेंट से हमने भी पाँच कंपाउंड बनाए थे। अब आप सुनो, पहला कंपाउंड, पाँच कंपाउंड तो बन गए। अब आपको पता है Carbon ना Carbon के साथ भी जुड़ सकता है, and this property is known as property of self linkage. Carbon carbon के साथ भी जुड़ सकता है and this property is known as self linkage. अब अगर Carbon Carbon के साथ जुड़ गया तो ये टोटल चार बॉन्ड बनाएँगे, तो तीन और बॉन्ड बनेंगे, तीन और बॉन्ड बनेंगे। अब अगर हर जगह पे देखो hydrogen, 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 hydrogen लगा होगा तो छठा कंपाउंड बन गया। अब आप एक एच को हटा दो, यहाँ पे Cl लगा दो तो सातवां कंपाउंड बन गया। इधर एक Cl लगा दो, आठवां कंपाउंड बन गया। इधर एक Cl, नौ, दस, ग्यारह, बारह। अब Carbon अपने साथ सिर्फ दो की चेन थोड़ी बना सकता है, Carbon अपने साथ तीन की चेन भी बना सकता है। और सब के साथ आपने H लगा दिया बोलो तो हो गए चौदह कंपाउंड, तेरह कंपाउंड। और भाई साहब यहाँ पे लगा दो Cl पंद्रह, एक H हटा के, एक हटा के Cl सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, ऐसे चार Carbon की चेन लगा दो, ऐसे फिर पाँच Carbon की चेन लगा दो, ऐसे फिर छह Carbon की चेन। अरे भाई साहब ये रुकेगा ही नहीं कभी, मतलब रुकेगा, लेकिन आप ये तो समझो ना यार। देखो जब तक आप ऐसे विजुअलाइज, आप कहोगे कि सर आपने दूसरी स्लाइड पे इतनी देर लगा दी, भाई साहब नींव बनाओगे ना तो बिल्डिंग धड़ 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 खड़ी होती है। देखा होगा आपने, बिल्डिंग को बनाने में सबसे ज्यादा देर फाउंडेशन में लगती है, बिल्डिंग को बनाने में सबसे ज्यादा देर नींव खोदने में लगती है। उसके बाद तो फ्लोर पे फ्लोर पे फ्लोर पे फ्लोर, फिर तो चाहे आप बुर्ज खलीफा बनाओ, चाहे कोई भी खलीफा, फिर तो चाहे बुर्ज खलीफा बनाओ, चाहे आप ट्विन टावर बनाओ, फिर चाहे आप नोएडा वाले बिल्डिंग बनाओ, जो मर्जी बनाओ बेटा, बस नींव अगर आपकी मजबूत है तो फिर आप, अ, की बिल्डिंग मजबूत हो जाएगी। तो इसलिए हम यहाँ पे देर लगा रहे हैं। सबसे पहले ये समझना बहुत जरूरी है कि Carbon के ऊपर चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं, Carbon के इतने सारे कंपाउंड्स के, और एग्जाम में आने वाला सबसे इंपॉर्टेंट, बच्चे रट भी लेते हैं कि Carbon इतने सारे कंपाउंड्स क्यों बनाता है, बच्चे रट लेते हैं। पहला रीजन है वो टेट्रावेलेंट है, दूसरा उसके पास कैटिनेशन यानी प्रॉपर्टी ऑफ सेल्फ लिंकेज है, बट रीजन फिर भी नहीं पता होता उनको।
समझ उनको फिर भी नहीं आता कि वाई Carbon फॉर्म्स इतने सारे large number of compounds, reason उनको फिर भी नहीं पता होता। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि there are two main reasons. पहला रीजन है प्रॉपर्टी ऑफ, uh, टेट्रावेलेंसी, यानी चार बॉन्ड बनाता है, और दूसरा ये सेल्फ लिंकेज करता है। ये क्या करता है? सेल्फ लिंकेज। इसके पास खुद से जुड़ने की ताकत है और ये बहुत रिमार्केबल ताकत है। डन है, पक्की बात। तो this is the reason, actually these are the two reasons, uh, which represents कि भाई Carbon इतने सारे कंपाउंड्स क्यों बनाता है। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब हम आज हम बात करने वाले हैं एलोट्रॉप्स ऑफ, uh, Carbon के बारे में। पहली बात तो एलोट्रॉप्स का मतलब समझते हैं। एलोट्रॉप्स का मतलब होता है एक ही इंसान के अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल रूप, फिजिकल फॉर्म्स। अ, अगर मैं आपको बोलूं तो शायद आपको मेरी बात पे यकीन ना हो कि ये जो आप देख रहे हो, अबे आंटी जी का हाथ नहीं देखना है, फोकस ध्यान काम पे फोकस रखा करो। आंटी जी का हाथ छोड़ो, ठीक है माना प्यारा है मेरे हिसाब से, यार इतने प्यारे हाथ होते हैं किसी के, है ना, कितने प्यारे हैं, मतलब हमारे हाथों में मैले जमी हुई हैं, डेड स्किन निकल रही है, खाल उखड़ी हुई है सर्दियों में, आंटी जी के हाथ बड़े प्यारे हैं यार। चलो ये डायमंड देखो आप, ये डायमंड और ये ग्रेफाइट, काले रंग का सॉफ्ट सा, हथौड़ा मारो टूट जाएगा, हाथ पे जोर से दबा दो तो चूरा हो जाएगा, पेंसिल के लेड में भी होता है ये। ये डायमंड है और ये ग्रेफाइट है। अब मैं अगर आपको बोलूं कि ये दोनों एक ही चीज है, वो है Carbon, तो पहली बार, हाँ, मुझे पता आपने पहले सुना होगा, बट पहली बार जब कोई बच्चा सुनता है तो बहुत हैरान होता है, उसको यकीन नहीं होता है और कहता है नहीं यार ऐसा कैसे हो सकता है, एक डायमंड दुनिया का सबसे चमकने वाला इंसान, दुनिया का हार्डेस्ट सब्सटेंस, इस जैसा कोई हार्ड नहीं है, एमीवे बंटाई को भी पीछे छोड़ दिया इसने, और ये बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही लाइक अरिजीत सिंह टाइप, बहुत ही सॉफ्ट सा आदमी, ये दोनों एक ही हैं। सोचो आप एक बार सोचो, मैं बोलूं एमीवे बंटाई और अरिजीत सिंह एक ही मां के बच्चे हैं, यकीन ही नहीं होगा ना आपको, मतलब यार ये तो बड़े अजीब सी बात हो गई। बट यहाँ ये बात है, वहाँ नहीं है, मुझे पता है दोनों नहीं है, लेकिन यहाँ पे एक ही है, ग्रेफाइट और डायमंड, ये Carbon ही है। मतलब इसको आप माइक्रोस्कोप से देखोगे तो अंदर सिर्फ और सिर्फ Carbon नजर आएगा, इसको माइक्रोस्कोप से देखोगे तो सिर्फ, वैसे माइक्रोस्कोप से Carbon देखते नहीं है, एक सिचुएशन बोल रहा हूं, सिर्फ Carbon नजर आएगा, यहां सिर्फ Carbon नजर आएगा, Carbon ही Carbon नजर आएगा भाई। फिर ये दोनों अलग कैसे हैं ये हम पढ़ेंगे, लेकिन पहली बात इन्हें कहते हैं allotropes of Carbon. Allotropes of Carbon का मतलब क्या होता है बेटा, जब Carbon एक ही चीज के, एक सिर्फ Carbon की बात नहीं हो रही, कोई भी एलिमेंट, कोई भी सब्सटेंस के अलग-अलग रूप होते हैं ना, उन्हें एलोट्रॉप्स कहते हैं। वो होते एक ही लेकिन उनके अलग रूप हैं। अब अलग रूप क्या होते हैं, वो अलग रूप इसलिए हो जाते हैं कि उनके जो बैठने के हालात होते हैं, उनका जो स्ट्रक्चर होता है, ऑल दो भी मैं आपको ये एक्सप्लेन करूँगा, बट डायमंड कुछ इस तरीके से बैठा होता है और ग्रेफाइट कुछ इस तरीके से। अब दोनों अलग-अलग तरीके से बैठे होते हैं, जिसकी वजह से, जिसके कारणवश उनका जो स्ट्रक्चर है अलग होने की वजह से उनकी शेप, करेक्टर, प्रॉपर्टीज में बहुत डिफरेंस आता है। तो पहली बात तो एलोट्रॉप्स का मतलब है different physical forms of any element are called allotropes of that element, है ना, उस एलिमेंट के एलोट्रॉप्स बोलते हैं। अब एलोट्रॉप्स, अगर मैं बात करूं एलोट्रॉप्स ऑफ Carbon, तो Carbon के हमारे पास बहुत सारे एलोट्रॉप्स हैं। हमारे पास Carbon के बहुत सारे एलोट्रॉप्स हैं। एक बात ध्यान रखिएगा, सिर्फ डायमंड, ग्रेफाइट ही नहीं, बकमिनिस्टर फ्लोरीन भी है, कोक भी है, ब्यूटिनमिनस भी है, एंथ्रासाइट भी है, एनिमल चारकोल भी है, वुड चारकोल भी है, सारे एलोट्रॉप्स ऑफ Carbon ही हैं। लेकिन हमें टेंथ क्लास में दो एलोट्रॉप्स को डिटेल में और तीसरे को थोड़ा बहुत पढ़ना है, बस तीन ही पढ़ने हैं। और बहुत सारे बच्चों को जब मैं इलेवेंथ क्लास में पढ़ाता हूं तो मैं देखता हूं उनको ये लगता है कि दुनिया में Carbon के सिर्फ और सिर्फ तीन ही एलोट्रॉप्स हैं, बट ऐसा नहीं है। और वो तीन क्यों पता है? क्योंकि एनसीईआरटी में पढ़ रखे हैं। और जो बच्चा ढंग से नहीं पढ़ता उसको लगता है दो ही है सिर्फ, डायमंड और ग्रेफाइट। बकमिनिस्टर फ्लोरीन बहुत बच्चों को पता ही नहीं होता, क्योंकि डिटेल में हमें यही दो पढ़ने माना। बट ये बात आपको पता होनी चाहिए कि एलोट्रॉप्स ऑफ Carbon बहुत सारे हैं, बहुत सारे हैं। डायमंड तो लिखा ही हुआ है यहाँ, ग्रेफाइट भी यहाँ पे लिखा हुआ है, फ्लोरीन भी होता है, शॉर्ट में इसको फ्लोरीन बोलते हैं, एंथ्रासाइट, कोक, कोल, ये सारे एलोट, लैम्प ब्लैक, जो जो मुझे याद आ रहे हैं अभी, इस मतलब तेरह चौदह से भी ऊपर ही जाएंगे मुझे जहां तक लगता है। काफी सारे एलोट्रॉप्स हमारे पास Carbon के होते हैं। मतलब होता क्या है, उनको तोड़ोगे निचोड़ोगे तो आपको सिर्फ Carbon ही मिलेगा, Carbon ही मिलेगा, लेकिन उनके रूप रंग आप देख सकते हो और सब कुछ अलग अलग है। जैसे कि यहाँ पे हमारे पास कौन आ गया, डायमंड, और कौन आ गया, ग्रेफाइट। अब इन दोनों में क्या क्या अलग है ये हम पढ़ेंगे, बट आप सब तो जानते हैं कि दुनिया में बहुत अलग चीज है, ठीक है जी। चलो सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं डायमंड के बारे में। क्या आप सबने डायमंड देखा है? ये रहा बेटा, दो दो डायमंड यहाँ पे दिख रहे होंगे आपको, इस स्क्रीन पे आपको दो दो डायमंड दिख रहे होंगे। दिख रहे हैं? नहीं दिख रहे? एक ये रहा और एक तुम्हारा भाई खड़ा है यार, क्या बात कर रहे हो यार। यार तुम्हें ना हीरे की पहचान ही नहीं है अभी, तुम हीरे ढूंढ रहे हो कहीं और तुम्हारे सामने यहाँ दो दो डायमंड खड़े हैं, दो दो, एक आंटी जी ने पकड़ा हुआ है और मुझे किसी ने नहीं पकड़ा हुआ है, मतलब ज्यादा हो रहा है। वापस आओ बच्चों, डायमंड जो है, डायमंड जो है, डायमंड जो है वो सबने देखा हुआ है, ठीक है ना। तो क्योंकि जब हम पढ़ा, देखो जब हम पढ़ाई कर रहे होंगे, अब मैं आपको बोलूं मेरे चाचा जी दिल के बहुत अच्छे हैं, वो बहुत ही हैंडसम दिखते हैं, कोई फायदा नहीं है, आप इमेजिनेट ही नहीं कर पा रहे वो कैसे हैं। लेकिन अगर मैं आपको अपने दादाजी के, अपने नाना जी के, अपने चाचा जी के यहाँ पे फोटो लगा के बोलूँ ये मेरे चाचा जी हैं, बड़े हैंडसम हैं, तो आपको समझ में आएगा मैं झूठ बोल रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ। आप कुछ चीज़ें समझ पाओगे, तो समझना बहुत जरूरी। डायमंड सबने देखा है, ग्रेफाइट नहीं देखा है तो मैं फोटो ले आया हूँ। चलो जी ठीक है। अब डायमंड के बारे में जो सबसे खतरनाक बात है वो क्या है, अगर आप ऐसे समझें तो डायमंड में एक Carbon का एटम होता है, और उस एक Carbon के एटम के साथ एक, दो, तीन, चार और Carbon के एटम्स जुड़े होते हैं। अगर आप देख पा रहे हो ध्यान से तो ये देखो, ये हमारे पास एक Carbon का एटम दिख रहा होगा। अब इस एक Carbon के एटम के साथ यहाँ पे एक, यहाँ पे दो, यहाँ पे तीन और यहाँ पे चार, ये मिटा दूँगा, लेकिन ये चार Carbon के एटम्स दिख रहे होंगे। दिख रहे हैं कि नहीं दिख रहे हैं? अब उस Carbon के साथ फर्दर और तीन, क्योंकि एक तो लगा हुआ है। Carbon कितने बॉन्ड बनाता है ये आप मत भूलिएगा, Carbon फॉर्म्स फोर बॉन्ड्स, जिसकी वजह से एक Carbon का एटम चार Carbon के एटम के साथ, ये एक Carbon, ये एक Carbon, ये एक Carbon और ये एक Carbon, इसके साथ चार Carbon के साथ बॉन्ड बनाता है। अब फर्दर ये वाला Carbon और तीन Carbon के साथ, क्योंकि एक तो बना ही चुका है, और तीन के साथ बॉन्ड बनाता है। ये वाला और तीन के साथ बॉन्ड बनाता है, ये वाला और तीन के साथ बॉन्ड बनाता है, और ये वाला और तीन के साथ बॉन्ड बनाता है, फिर ये वाला और तीन के साथ बनाएगा, फिर ये वाला और, पूरी जय हो पिक्चर बन जाएगी बच्चों। यहाँ एक के साथ चार है, फिर उसके साथ और तीन है, फिर उसके साथ और तीन है, फिर उसके साथ और तीन है। आप तीन की मदद करो और बोलो उनको तीन की मदद करो, दैट इज हाउ दुनिया वर्क्स। और बिल्कुल डायमंड भी ऐसे ही काम करता है बच्चों। डायमंड में भी एक Carbon के साथ चार है, फिर उसके साथ और चार है, फिर उसके साथ और चार, और ऐसे करके नेटवर्क आप एग्जाम में ये वाला स्ट्रक्चर भी बना के आ सकते हैं। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है तो मैं हमेशा अवॉइड करता हूँ, आप हमेशा ये वाला स्ट्रक्चर बनाए, कोई दिक्कत नहीं है। तो डायमंड में सबसे पहली प्रॉपर्टी आप क्या कह सकते हो कि भाई each carbon is bonded with four other carbon atoms with strong bond. अगले मतलब अगले कह रहा हूं, मतलब आगे वाले का, अ, पीपीटीज में हम इस स्ट्रॉन्ग बॉन्ड को कोवेलेंट बॉन्ड भी कह देंगे, अभी हम इसे बॉन्ड ही कह रहे हैं बस, ठीक है ना। पहली बात तो हर एक Carbon चार और Carbon के साथ बॉन्डेड है, और इसी कारणवश ये एक कौन सा नेटवर्क बना लेते हैं, hence carbon forms giant molecule and network structure. ऐसे स्ट्रक्चर को हम नेटवर्क स्ट्रक्चर कहते हैं, क्योंकि भाई पूरा नेटवर्क बिछा के बैठे हैं, ये पूरा नेटवर्क, जैसे हमारे वो नेटवर्क वाले लोग नहीं होते, यार वही हमारे साथ जुड़ो, जल्द ही अपने सपनों की गाड़ी लो, शैम्पू बेचो, जो भी बेचते, मतलब आई रिस्पेक्ट देम, ऐसा नहीं मैं उनकी बेइज्जती कर रहा हूँ। वो जैसे नेटवर्क बनाते हैं कि आप हमारे साथ तीन लोग और जोड़ो, आप जितने ज्यादा लोग जोड़ोगे उतना पैसा होगा, उसको नेटवर्क बोलते हैं ना। तो यहाँ पे बेसिकली Carbon अपना नेटवर्क बनाता है, एक Carbon के साथ चार, फिर उसके साथ और तीन, फिर उसके साथ और, पूरा एक नेटवर्क बनता है। और नेटवर्क के बाद पूरा का पूरा एक जायंट मॉलिक्यूल तैयार हो जाता है, पूरा का पूरा एक राक्षस साइज्ड मॉलिक्यूल तैयार हो जाता है, जायंट मॉलिक्यूल तैयार हो जाता है। तो उसको जायंट मॉलिक्यूल और ऐसे स्ट्रक्चर को नेटवर्क स्ट्रक्चर बोल देते हैं, है ना। और यही रीजन है, that is why, that is why diamond is very hard. और यही रीजन है कि डायमंड बहुत ज्यादा हार्ड है। एक्चुअली मैंने आपको बताया ये हार्डेस्ट नेचुरल सब्सटेंस नोन है, वो आप सब जानते ही हैं ना भाई। इसके बाद थर्ड पॉइंट की अगर हम बात करें, no free electrons, no free electrons, hence bad conductor of electricity. इसके पास कोई, देखो यार, Carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन थे आउटर मोस्ट शेल में, Carbon के पास आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन थे और चारों इलेक्ट्रॉन से उसने चार बॉन्ड्स बना लिए, है ना। इस Carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन थे, उसने चारों इलेक्ट्रॉन का यूज कर लिया और बॉन्ड बना लिया। इसके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं बचे। अब अगर इसके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं बचे, अगर इसके पास कोई फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं बचे तो फिर ये क्या हो गया? ये हो गया बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। इसके पास कोई इलेक्ट्रॉन फ्री नहीं बचे तो ये हो गया बैड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी। समझ गए? और एक पॉइंट मुझे और लिखना है जो कि मैं ऊपर लिख देता हूं, चलेगा काम। फोर्थ पॉइंट जो कि आपको बहुत ध्यान सुनना है और आप सब जानते भी हैं कि it is, it is shiny and lustrous, it is shiny and lustrous, ये चमकता है और यही कारण है ये ज्वेलरी वगैरह बनाने में काम आता है। चलो अब ना मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, आप मुझे इस क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा सब मिलके। सवाल बहुत ही आसान सा है, ज्यादा मुश्किल नहीं है। डायमंड इतना महँगा क्यों है? आपको नीचे कमेंट सेक्शन पे, जैसा कि आपको पता ही होगा मेरी आदत है लाइव चैट पे नहीं, अगर ये वीडियो आपके पास स्ट्रीम होके आ रही है तो वो लाइव चैट के ऑप्शन आता है, वहां के मैसेज नहीं पड़ता क्योंकि वहां पे आपको पता ही है पढ़ाई के अलावा सब काम हो रहा होता है। लेकिन आप कमेंट सेक्शन पे टाइम स्टैम्प, टाइम स्टैम्प जो है इस क्वेश्चन का, जहां पे हम ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं उस समय को लिख के आप इसका आंसर दीजिए कि why diamond is so much महँगा, डायमंड इतना ज्यादा महँगा क्यों है, क्या कारण है इसके महँगा होने के, क्या ये धरती पे रेयर है, बहुत कम है? आंसर है नहीं, ऐसा सच तो कोई बात नहीं है।
क्या इसको एक्सट्रैक्ट करना बहुत मुश्किल है? आंसर है नहीं, ऐसी बात भी नहीं है। जो मेन बात है वो ये है कि जब डायमंड को हम लोग माइनिंग करके निकालते हैं तो वो बहुत लेस शाइनी, बहुत अजीब सा, बहुत ब्लरी सा, वाइटिश सा होता है। फिर उसको तराशना पड़ता है, उसको अलग अलग, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं आंटी के हाथ में डायमंड है, उसके अंदर बहुत छोटे छोटे कट्स मारे गए हैं। जितने आप ये ट्वेल्थ में पढ़ोगे, अभी नहीं लेकिन ट्वेल्थ कक्षा में पढ़ोगे, जितने ज्यादा कट्स आप उस डायमंड में मारोगे उतना ज्यादा वो चमकेगा। जितने ज्यादा कट्स डायमंड में लगे होंगे उतना ज्यादा वो शाइन करेगा। ये आप पढ़ोगे बाद में, ये टी आई आर यानी टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के ऊपर बेस्ड एक कंसेप्ट होता है। और यही कारण है कि डायमंड बहुत महँगा हो जाता है, क्योंकि ये हार्डेस्ट सब्सटेंस नोन है और इतने हार्ड सब्सटेंस को काटना पीटना इट इज वेरी डिफिकल्ट, है ना। तो ये बात आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसके बाद इसी का आप कह लो भाई, आप कह लो बहन, आप जो भी कह लो, वो है ग्रेफाइट। अब ग्रेफाइट और डायमंड दोनों Carbon से बने हुए हैं, ये भी सारे Carbon के एटम्स हैं और ये भी सारे Carbon के एटम्स हैं, दोनों Carbon के ही मिलके बने हुए हैं, लेकिन दोनों में बहुत फर्क है, बहुत फर्क है, आप सब जानते हैं। लेकिन वो फर्क क्यों आया? वो फर्क आया इसके स्ट्रक्चर से। जो मैं आपको ये टॉपिक करा रहा हूं ना, इसमें से एक नंबर या दो नंबर का सवाल आपको एग्जाम में पक्का मिलेगा, कोई नहीं रोक सकता। ग्रेफाइट के स्ट्रक्चर को पहले समझेंगे। ये तो इसका बना बनाया स्ट्रक्चर है। आपको यहाँ पे दो लेयर्स दिख रही होंगी, एक ये रही लेयर और एक ये रही लेयर। इस लेयर को समझते हैं लेयर कैसे बनी हुई है। ग्रेफाइट में क्या होता है, हमारे पास एक Carbon होता है और उस एक Carbon के साथ हमारे पास कुछ इस प्रकार से Carbon की हेक्सागोनल रिंग्स बनी होती हैं। और ये हेक्सागोनल रिंग्स कुछ इस प्रकार होती हैं कि ये रिंग्स आगे जाती हैं कुछ इस प्रकार से, मतलब हर एक Carbon के साथ तीन Carbon कुछ इस प्रकार से जुड़े होते हैं यार, कि ये हेक्सागोनल रिंग्स बना देते हैं हर एक Carbon के साथ। देखो आप अगर नोटिस करो, ध्यान इधर भी दिखाऊँगा लेकिन इधर देखो, अगर एक Carbon के साथ एक, दो और तीन Carbon लगे हुए हैं, फिर इस Carbon के साथ भी एक, दो और तीन, तो हर एक Carbon के साथ पहली बात तो तीन Carbon लगे होते हैं। तो एक लेयर ये बन, जैसे ये वाला एक Carbon है, इसके साथ आप देख सकते हैं ये तीन Carbon लगे हुए हैं, तो एक लेयर तो आपको ये दिख रही होगी और उसी के नीचे एक लेयर ये होती है। ये लेयर की फॉर्म में बैठा होता है, इन्हें हम लोग कह सकते हैं हेक्सागोनल रिंग स्ट्रक्चर। तो hexagonal ring structure kind of यहाँ पे बन जाता है। अब कमाल की बात यह है कि ये जो एक लेयर है और ये जो दूसरी लेयर है, इनके बीच में गैप होता है। ये लेयर्स की फॉर्म में बने हुए हैं, आई होप आप इसे इमेजिन कर पा रहे हो। लेकिन ये है एक लेयर और ये है दूसरी लेयर, ये ग्रेफाइट की एक लेयर है ऐसी कुछ, और ये ग्रेफाइट की दूसरी लेयर है।
ऑब्वियस है इनमें गैप बहुत कम होता है, दिखता भी नहीं है, माइक्रोस्कोपिक लेवल पे गैप है, लेकिन इन दोनों लेयर्स के बीच में एक गैप है और इन दोनों लेयर्स के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है। इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को अगेन हम हायर क्लासेस में van der Waals force of attraction बोलेंगे, बट अभी के लिए हम बस इतना बोल रहे हैं कि इसके अंदर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो बहुत ही वीक है। इनके अंदर वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, इनके अंदर बहुत ही weak force of attraction present होती है, बहुत ही कमजोर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन प्रेजेंट होती है और इसी कारणवश कुछ प्रॉपर्टीज में चेंज आता है। लेकिन आप सबसे बड़ा फर्क बताओ क्या है? पहला फर्क, मैं भी स्ट्रक्चर वाइज बात कर रहा हूं, प्रॉपर्टीज वाइज नहीं। पहला फर्क सबसे बड़ा क्या है? डायमंड में एक Carbon के साथ चार Carbon लगे हुए थे, लेकिन ग्रेफाइट में एक के साथ तीन लगे हुए हैं, कोवलेंट बॉन्ड से, मतलब स्ट्रॉन्ग बॉन्ड से, और इसकी वजह से हेक्सागोनल रिंग बनती है। सबसे पहली बात तो each carbon is bonded with three strong bond, ये चार ही बनाता है लेकिन three strong bonds with other carbons, with other carbons and form hexagonal rings like structure, जैसा कि हम डायग्राम में देख सकते हैं। सेकंड, सबसे इंपॉर्टेंट, इसकी जो एक ग्रेफाइट की लेयर होती है और जो दूसरी ग्रेफाइट की लेयर होती है, उन लेयर्स के बीच में एक वीक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होती है। Two layers have weak force of attraction. मैं आपको बोल रहा हूं कि अभी हम फिलहाल इस अट्रैक्शन को कोई नाम नहीं दे रहे हैं, बट बाद में 11th में 12th में इस अट्रैक्शन को नाम भी दिया जाएगा van der Waals force of attraction. तो two layers have weak force of attraction, hence graphite is soft. और यही कारण है यार कि ग्रेफाइट जो है वो सॉफ्ट है। ग्रेफाइट इज सॉफ्ट। आप सब जानते होंगे ग्रेफाइट इतना सॉफ्ट है कि इसको हम ल्यूब्रिकेंट के रूप में यूज करते हैं। ल्यूब्रिकेंट मतलब आप इसको ऐसे हाथ से चूरा कर दो और आप उसको, अ, मशीन के पार्ट्स में जहाँ पे हम ऑयल यूज नहीं कर सकते, वैसे तो ऑयल को हम ल्यूब्रिकेंट के रूप में यूज करते हैं, लेकिन कई जगहों पे हम ऑयल एज ल्यूब्रिकेंट इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं, तो वहां पे हम ग्रेफाइट का पाउडर जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद थर्ड प्रॉपर्टी की अगर हम बात करें which is very very important, और वो ये कि ग्रेफाइट के पास एक इलेक्ट्रॉन फ्री है। ग्रेफाइट चार बॉन्ड बना सकता है, उसने तीन बनाए हुए हैं, तो एक इलेक्ट्रॉन फ्री हो गया। तो as electrons are free, so graphite is good conductor of electricity. Graphite जो है वो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है। इसके ऊपर मैं एक यहाँ पे शॉर्ट डालूँगा, आप ध्यान से देखिएगा इस शॉर्ट को। आ, इस वीडियो के लेक्चर के बाद कुछ दिन बाद डालेंगे ताकि आप ज़्यादातर बच्चे इस लेक्चर को देख लें। उसके बाद इस चैनल पे एक शॉर्ट डालेंगे जहाँ पे आपको मैं दिखाऊँगा कि ग्रेफाइट इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर होता है, लेकिन डायमंड इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर नहीं होता। डायमंड को से बिजली पास कराएँगे तो बिजली पास नहीं होती है, लेकिन ग्रेफाइट से बिजली पास हो जाती है। आपको एक छोटे से डेमोन्स्ट्रेशन से दिखाएँगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन्स इसके पास फ्री होने की वजह से ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और इसीलिए सेल वगैरह के अंदर इसका हम लोग इस्तेमाल जो है वो कर देते हैं। ठीक है जी। इसके बाद फोर्थ पॉइंट और लास्ट पॉइंट की बात करें तो ये सॉफ्ट तो है ही, है ना, ल्यूब्रिकेंट के रूप में तो यूज होता ही है, बट इट इज डल, यानी कि नॉट शाइनी, ये चमकता नहीं है, ये थोड़ा डल टाइप का है, इसलिए इसको पेंसिल वगैरह में काम करते हैं। तो इसके लिए अगर हम इन प्रॉपर्टीज के बाद अगर हम इसके यूज पे आए तो हमें समझ में आता है कि क्या क्या यूज है। अब डायमंड का सबसे सबको एक यूज तो पता ही है कि ये ज्वेलरी बनाता है, ये एक एब्रेसिव यानी चीर फाड़ करने के भी काम आता है। इससे लेजर आई ऑपरेशन वगैरह हम लोग कर सकते हैं क्योंकि इसके बहुत पॉइंटेड एजेस बनते हैं, इतने पॉइंटेड एजेस बनते हैं, प्लस वो पॉइंटेड एजेस जो है वो टूटते भी नहीं है, खराब भी नहीं होते। आप मुझे बताओ आ, कि मैं अगर एक पेंसिल को शार्प करूँ और उसका बहुत एक शार्प एज बना दूँ, अब उस शार्प एज को अगर मैं आपकी आँख में डाल रहा हूँ तो वो टूट सकता है और वो आँख में प्रॉब्लम कर सकता है। तो इसलिए आई सर्जरी के लिए या कहीं पे भी और पतली पतली नसें स्किन चीर फाड़ करने के लिए हम डायमंड कटर्स का इस्तेमाल करते हैं। और ये ड्रिलिंग, दिल्ली मेट्रो में जब अंडरग्राउंड मेट्रो बन रही थी तो जो अंडरग्राउंड मेट्रो की ड्रिलिंग की गई थी उसमें एक बहुत बड़ी ड्रिल मशीन यूज़ की गई थी, उसके कॉर्नर्स पर डायमंड लगा हुआ था। कभी आप कश्मीरी गेट मेट्रो से जा रहे हो तो वहाँ पे उसके पूरा उसके बारे में लिखा भी हुआ है अंडरग्राउंड मेट्रो में कि वो कैसे बनी, तो उसमें एक ड्रिल के बारे में बताया गया। मुझे ये पता नहीं है कि वो ड्रिल कहाँ से मंगाई गई थी, इंडिया की तो नहीं थी, यहाँ पे आके असेंबल हुई और कैसे उसने मक्खन की तरह अंडरग्राउंड मेट्रो में छेद किया और ऊपर के लोगों को जो उसी एरिया में ऊपर रह रहे थे उनको पता भी नहीं लगा। हम्म। ठीक है जी। ग्रेफाइट की बात करें तो इलेक्ट्रोड्स यानी कि एनोड कैथोड बनाने के ये काम आते हैं, एनोड और कैथोड बनाने के ये काम आते हैं बच्चों। सेल और बैटरी की अगर बात करें तो अगेन अगर ये गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है तो सेल और बैटरी वही एनोड कैथोड वाली बात हो गई। ल्यूब्रिकेंट क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट है और पेंसिल की लेड्स वगैरह बनाने में ये हमारे काम आते हैं। तो ये बेसिकली यूज है हमारे पास डायमंड का और ग्रेफाइट का। बात समझ में आई? डायमंड का और ग्रेफाइट का ये हमारे पास यूज होता है। चलिए भाई, अब हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के बारे में यहाँ पे अगला पार्ट शुरू करते हैं।
ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं ये अलग बात है, ये कितने टाइप के होते हैं ये अलग बात है, लेकिन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर एक बॉन्ड बनता है जिसको हम लोग कोवलेंट, जिसके बारे में भी हम बात कर रहे थे कि अभी हम इसको आगे पढ़ेंगे। तो फाइनली अब हम बात करना शुरू करेंगे कोवेलेंट बॉन्ड्स के बारे में कि ये कोवेलेंट बॉन्ड्स क्या होते हैं। देखो आयनिक बॉन्ड के बारे में हम लोगों ने पढ़ा हुआ है, याद करेंगे मेटल्स एंड नॉन मेटल में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, जब भी इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है from one atom to another तो उसको हम आयनिक बॉन्ड बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे अब हम बात करेंगे कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में कि ये कोवेलेंट बॉन्ड क्या है। अब कोवेलेंट, एक सेकंड में यहाँ पे अनेबल एडिटिंग कर देता हूँ। अब ये जो कोवेलेंट बॉन्ड हमारे पास रहता है, कोवेलेंट बॉन्ड हमारे पास क्या होता है, एक सेकेंड, यस, तो कोवेलेंट बॉन्ड होता है एक ऐसा बॉन्ड जिसमें इलेक्ट्रॉन्स दो एटम्स आपस में शेयर करते हैं। मतलब अगर एक मेटल होता है, एक नॉन मेटल होता है, तो मेटल कहता है मैं इलेक्ट्रॉन दे दूंगा, नॉन मेटल कहता है मैं इलेक्ट्रॉन ले लूंगा, ये बात हम समझते हैं। लेकिन जब दो ही नॉन मेटल्स हों, दोनों ही नॉन मेटल्स हों, तो कोई इलेक्ट्रॉन देना नहीं चाहेगा, दोनों लेना चाहेंगे। In that case sharing of electron होती है। तो a type of chemical bond in which two atoms share pair of electron, उन्हें हम कहते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। नहीं समझ में आया होगा, आओ कुछ एग्जांपल लेते हैं और इसको समझते हैं। जैसे कि इसका बहुत अच्छा एग्जांपल है हाइड्रोजन। अब लुईस डॉट स्ट्रक्चर के हिसाब से हाइड्रोजन जो है उसके पास एक इलेक्ट्रॉन रहता है और हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन रहता है। अब दोनों के पास एक एक इलेक्ट्रॉन है, तो कोई किसी को इलेक्ट्रॉन देगा तो स्टेबल रह सकता है, लेकिन उतना भी नहीं रहेगा एज सच कि ये इलेक्ट्रॉन शेयर कर लें। चलो हाइड्रोजन के साथ साथ अगर मैं एक और एग्जांपल लूं जैसे कि क्लोरीन। अब क्लोरीन के पास आपको सबको पता है सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सेवन, क्रॉस से दिखाओ, डॉट से दिखा लो। तो इस क्लोरीन के पास भी सात इलेक्ट्रॉन है और इस क्लोरीन के पास भी सात इलेक्ट्रॉन, इसको भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, उसको भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। इन that case अब प्रॉब्लम क्या होगी? प्रॉब्लम ये होगी कि दोनों को एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो फिर ना ये इसको इलेक्ट्रॉन देगा और ना ये इसको देगा। तो एज अ रिजल्ट ये लोग क्या करेंगे, अपना एक एक इलेक्ट्रॉन बीच में रख देंगे। ये अपना, इसके पास तो एक ही है, ये अपना एक एक इलेक्ट्रॉन बीच में रख देंगे। और बीच में रखने से क्या होगा, ये कहेगा भाई मैं भी शेयर कर लेता हूं, तू भी शेयर कर ले। अब ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो इस हाइड्रोजन के भी हो गए और इसके भी हो गए। एक्चुअली उन्होंने एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया है, बट कुल मिला के एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करने से दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो गए और दोनों के ही हिस्से में आ गए इलेक्ट्रॉन, तो दोनों खुश हो गए। दोनों के आउटर मोस्ट में दो दो इलेक्ट्रॉन हो गए, हाइड्रोजन को दो चाहिए होते हैं, उसका लास्ट सेल भर गया। वहीं पे क्लोरीन के आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन थे। अब क्लोरीन ने क्या किया, एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लिया। अब यहाँ पे ये वाले इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन के हो गए, जो कि आप गिनेंगे तो आठ हो गए, और ये वाले इलेक्ट्रॉन भी क्लोरीन के हो गए, जो कि अगर आप गिनेंगे तो आठ हो गए। तो दोनों क्लोरीन के आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो गए आउटर मोस्ट शेल में, जिसकी वजह से वो स्टेबलाइज हो गए। तो कोई भी किसी को इलेक्ट्रॉन देने के लिए तैयार नहीं था, तो इन्होंने इलेक्ट्रॉन्स आपस में शेयर कर लिया। अब अगर शेयर कर लिए तो फिर ये बन गया कोवेलेंट बॉन्ड। अब आप ये मत गलतफहमी पाल लेना कि ये सी एल टू के बीच में ही पॉसिबल है या एच टू, यानी कि सेम एलिमेंट्स के बीच में, ऐसा नहीं है। जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल दूं, सी एच फोर अगर आप जानते हो तो सी एच फोर होता है मीथेन, सी एच फोर होता है मीथेन, मीथेन एक गैस होती है, अगर इन केस पता हो तो, नहीं तो कोई बात नहीं। अब यहाँ पे अगर मैं बात करूँ तो Carbon है और इसके आसपास चार चार हाइड्रोजन होते हैं, चार हाइड्रोजन होते हैं। अब Carbon के आउटर मोस्ट में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? फोर, क्योंकि इसके आउटर उसकी वैलेंसी है फोर, इसके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है सिक्स, तो उसके हिसाब से टू फोर, तो इसके लास्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो ये क्या करेगा, एक एक इलेक्ट्रॉन, एक एक इलेक्ट्रॉन एक एक हाइड्रोजन के साथ शेयर कर लेगा। तो ये वाला हाइड्रोजन अपने एक एक, एक को हम क्रॉस से दिखा देते हैं, एक को हम डॉट से, कोई पंगा तो है नहीं उससे, है ना भाई। अब एक एक इलेक्ट्रॉन देखो इन्होंने आपस में शेयर कर लिए, तो ये दो इलेक्ट्रॉन भी हाइड्रोजन के हो गए, ये दो इलेक्ट्रॉन भी हाइड्रोजन के हो गए, ये दो इलेक्ट्रॉन भी हाइड्रोजन के हो गए और ये दो इलेक्ट्रॉन भी हाइड्रोजन के हो गए, है ना। और कुल मिला के आप कह सकते हैं ये आठ इलेक्ट्रॉन किसके हो गए, Carbon के। ये आठ इलेक्ट्रॉन किसके हो गए, Carbon के। तो कुछ इस प्रकार से आप ऐसा कह सकते हैं कि हाइड्रोजन जो है वो Carbon के साथ कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है। हाइड्रोजन जो है वो Carbon के साथ कौन सा बॉन्ड बना के बैठता है, कोवेलेंट। ऑल्दो अभी हमने इनको डिटेल में नहीं पढ़ा है, बेसिक बात यह है कि जब भी Carbon, हाइड्रोजन या कोई भी ऐसे दो नॉन मेटल्स एक दूसरे के साथ बैठना चाहेंगे तो वो इलेक्ट्रॉन ले या दे नहीं पाते हैं, उनको इलेक्ट्रॉन्स शेयर करने पड़ते हैं और शेयर करने पे जो बॉन्ड्स बनते हैं उन्हें कोवेलेंट बॉन्ड्स कहते हैं। अब इनकी हम और रिवीजन करेंगे साथ साथ, क्योंकि यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं types of covalent bond. Covalent bond बहुत अलग अलग टाइप के होते हैं, इसी को अंदर हम लोग इसको स्टडी करेंगे। जैसे पहला आ रहा है single covalent bond. Ionic bond में ऐसा कुछ भी नहीं था, अगर आपको याद हो। आयनिक बॉन्ड में ऐसी कोई पढ़ाई नहीं की थी, बस वो क्या करते थे, आपस में इलेक्ट्रॉन्स शिफ्ट करते थे। कोवेलेंट में इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं और ये तीन टाइप के होते हैं, single covalent bond, double covalent bond और ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। अब सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड क्या है? ऐसा कोवेलेंट बॉन्ड जिनमें दो एटम्स आपस में एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को शेयर करते हैं। अगर वो एक पेयर यानी सिंगल इलेक्ट्रॉन को शेयर करेंगे, सिंगल सिंगल इलेक्ट्रॉन को शेयर करेंगे तो उसे बोलेंगे हम single covalent bond. Again example पीछे भी दो लिए, लेकिन यहाँ पे थोड़े अलग एग्जाम्पल ले लेते हैं, लाइक एच सी एल। अब एच के आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन होता है और सी एल के आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसा कि आप जानते हैं। अब एच को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और Cl को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब H को भी अगर एक इलेक्ट्रॉन चाहिए और Cl को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए तो क्या होगा, ये अपना एक एक इलेक्ट्रॉन इधर से इधर से हटा हटा के बीच में रख देंगे। H कहेगा मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन बीच में रख देता हूँ, Cl कहेगा मैं अपना एक इलेक्ट्रॉन बीच में रख देता हूँ। H भी ये इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा और Cl भी ये इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, तो एज अ रिजल्ट दोनों खुश हो जाएँगे। H के पास दो इलेक्ट्रॉन हो गए, Cl के पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, दोनों स्टेबलाइज्ड हैं, दोनों खुश हैं अपने अपने जीवन में।
Okay, so this is single covalent bond. इन्होंने आपस में एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया और एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया तो उनके बीच में सिंगल बॉन्ड बन जाएगा, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बन जाएगा, क्योंकि इन्होंने एक एक इलेक्ट्रॉन ही आपस में शेयर जो है वो किया हुआ है। ठीक है जी, ऐसे हमारे पास और भी एग्जांपल्स हैं, जैसे कि पीछे अभी हमने वैसे जो सी एच फोर का एग्जाम्पल लिया था वो भी इसी का एग्जाम्पल है। बट आओ S I C L four का थोड़ा ध्यान से देखना होगा ये वाला एग्जाम्पल। सिलिकॉन के आसपास चार सी एल हैं, सिलिकॉन के आसपास चार सी एल हैं। अब सिलिकॉन जो कि चौदह पे आता है, सबको पता है फोर्टीन पे आता है, इसके लास्ट शेल में टू एट फोर चार इलेक्ट्रॉन्स होंगे। तो ये एक एक इलेक्ट्रॉन एक एक सी एल से शेयर करेगा। क्यों? क्योंकि सी एल के पास आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, उसको एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। बहुत आसान है, जितने इलेक्ट्रॉन चाहिए उतना वो शेयर करता है, है ना। अब सी सिलिकॉन को चार चाहिए तो वो चार शेयर करेगा, लेकिन कैसे? एक एक इलेक्ट्रॉन एक एक क्लोरीन से। तो एक इलेक्ट्रॉन ये इस क्लोरीन से कर देगा, एक इलेक्ट्रॉन ये इस क्लोरीन से कर देगा, एक इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन से कर देगा, एक इलेक्ट्रॉन इस क्लोरीन से कर देगा। अब क्लोरीन के पास टोटल आउटर मोस्ट में सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसमें से एक के साथ उसने बॉन्ड बना लिया, तो बाकी छह जो हैं वो बच जाएँगे, बाकी छह जो हैं वो बच जाएँगे, ऐसे बाकी छह जो हैं वो बच जाएँगे। ये छह इलेक्ट्रॉन बच गए। अब हमें बाकी बस सर्कल मारना है और काम पूरा हो जाएगा। अब आप ध्यान से देखेंगे तो ये आठ इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के हो गए, ये आठ इलेक्ट्रॉन भी क्लोरीन के हो गए, ये आठ इलेक्ट्रॉन भी क्लोरीन के हो गए और ये आठ इलेक्ट्रॉन भी क्लोरीन के हो गए। सही कह रहा हूँ? सिलिकॉन के लिए ऐसा करते हैं, ग्रीन कलर लेते हैं, तो ये आठ इलेक्ट्रॉन सिलिकॉन के भी हो गए, सबके आउटर मोस्ट में आठ आठ। अब कमाल की बात यह है कि सिलिकॉन ने सबके साथ, हर एक सीएल के साथ एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया, मतलब सबके साथ सिंगल सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बनाया है। ऑल्दो चार बनाए हैं, लेकिन अगर हम एक सिलिकॉन और एक क्लोरीन को आपस में देखें तो इनके बीच में इन्होंने सिंगल बॉन्ड जो है वो फॉर्म किया, सिंगल बॉन्ड जो है वो इन्होंने बनाया है। तो सिलिकॉन और क्लोरीन के बीच में जो बॉन्ड है वो एक सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है। डन है? ओके, पक्का? चलिए, ये हुआ सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। अब ऐसे आता है डबल कोवेलेंट बॉन्ड। तो डबल कोवेलेंट बॉन्ड क्या होगा? जब दो एटम आपस में, दो एटम आपस में दो, दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे उसे डबल कोवेलेंट बॉन्ड बोलेंगे। अभी तक हमने इसका एक भी एग्जांपल नहीं लिया है, तो थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। जैसे कि O2 यानी कि ऑक्सीजन। अब O2 की अगर बात करें तो ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह इलेक्ट्रॉन होते हैं। ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया, जितने इलेक्ट्रॉन्स आपके पास कम उतने इलेक्ट्रॉन्स आप शेयर करोगे, तो इसके पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, आठ चाहिए होते हैं, मतलब छह हैं तो दो कम पड़ गए, दो कम पड़ गए तो ये कितने इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, दो दो इलेक्ट्रॉन ये शेयर कर लेगा। अब अगर ये दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा तो ये दो दो इलेक्ट्रॉन बीच में रखेंगे, तो ये आठ इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन के हो जाएँगे, ये आठ इलेक्ट्रॉन इस ऑक्सीजन के हो जाएँगे, तो कुल मिला के ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में डबल कोवेलेंट बॉन्ड बन जाएगा, है ना भाई। ऐसे डबल कोवेलेंट बॉन्ड बनता है और बिल्कुल ऐसे ही बनता है ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड, जब तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स के पेयर शेयर होंगे ओवरऑल, यानी हर एक एटम तीन तीन इलेक्ट्रॉन जो है वो शेयर करेगा। इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल हमारे पास नाइट्रोजन यानी कि N2 है। अब नाइट्रोजन की बात कर लें तो नाइट्रोजन के पास पाँच इलेक्ट्रॉन्स आउटर मोस्ट में होते हैं, सबको पता है पाँच होते हैं, तो पाँच का मतलब है ये तीन इलेक्ट्रॉन्स इसको चाहिए होंगे टू फॉर्म ऑक्टेट, यानी अपना अट्ठा अपने लास्ट शेल में आठ इलेक्ट्रॉन पूरे करने के लिए, तो आठ इलेक्ट्रॉन इसको चाहिए, तो पाँच इसके पास होते हैं, तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच, तो ये तीन तीन इलेक्ट्रॉन बीच में रख दें। मैं, मैं यार देखो, मैं आपको समझाने के लिए पहले ऐसे बना रहा हूँ फिर मिटा रहा हूँ, आप सीधा भी बना सकते हैं ना, और धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, आपको सीधा पता होगा कि भैया ये तीन तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं तो बस तीन तीन बना दिए, तो ये आठ इलेक्ट्रॉन इस नाइट्रोजन के हो गए और ये आठ इलेक्ट्रॉन इस नाइट्रोजन के हो गए, तो कुल मिला के नाइट्रोजन और नाइट्रोजन ने आपस में ट्रिपल बॉन्ड बनाया। कुल मिला के नाइट्रोजन ने आपस में ट्रिपल बॉन्ड बनाया, नाइट्रोजन और नाइट्रोजन ने आपस में मिलकर ट्रिपल बॉन्ड बनाया, ट्रिपल बॉन्ड बनाया। और अगर ट्रिपल बॉन्ड बनाया तो ये ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड है, बिकॉज तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स इन्होंने बेसिकली आपस में शेयर किए हैं। डन, ओके, कोई दिक्कत? पक्का इजी है यार, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, डबल और ट्रिपल। अब आप ये समझ सकते हो कि जब दो एटम्स, वैसे तो बहुत सारे फैक्टर्स इसमें इन्वॉल्व होते हैं, कोई एक फैक्टर इसमें इन्वॉल्व नहीं होता, बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, लेकिन हाँ ऐसा कह सकते हैं कि ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड जब बनते हैं तो एटम, मॉलिक्यूल एटम्स को आपस में अलग करना काफी मुश्किल होगा, क्योंकि तीन बॉन्ड्स बने हुए, डबल में थोड़ा और आसान होगा और सिंगल में सबसे आसान होगा कंपेरेटिवली। ऑल दो ये एटम पे भी डिपेंड करता है, ये हालात पे भी डिपेंड करता है, कई केसेस में सिंगल बॉन्ड ही इतना ज़्यादा स्टेबल होता है और कई केसेस में ट्रिपल भी अनस्टेबल होता है, तो वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। बट यस, तीन कोवेलेंट बॉन्ड बनाएँगे तो तीन तीन इलेक्ट्रॉन शेयर होंगे, तो कहीं ना कहीं अट्रैक्शन तो रिलेटिवली ज़्यादा होगी ही, ठीक है जी। अब अगर मैं यहाँ पे आपको एक दो और एग्जांपल्स करा दूँ कोवेलेंट बॉन्ड के थोड़े से और, लेट से एक आध लेवल ऊपर, जैसे कि एक कंपाउंड होता है सी, ये आगे जाके हम पढ़ेंगे शायद आज ही, मतलब कि आज मतलब अगली स्लाइड में, लेकिन मान लो ये हमारे पास है, ऐसे बोलने की आदत है ना कि अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, तो आज ही ऑफिस में मतलब पूरा लेक्चर हम खत्म करना है, बट इसको हम थोड़ी देर में इथेन बोलने वाले हैं। अभी आप छोड़ दो ये क्या है, बट ये Carbon का एक कंपाउंड होता है इसमें। अब इसको अगर मुझे लुईस डॉट स्ट्रक्चर की फॉर्म में रिप्रेजेंट करना हो तो मैं कैसे करूँगा, तो यहाँ पे Carbon आ जाएगा, यहाँ पे Carbon आ जाएगा। बहुत सिंपल है। सिंगल बॉन्ड का मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर हो रखे हैं, डबल बॉन्ड का मतलब दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर हो रखे हैं, और ट्रिपल बॉन्ड का मतलब तीन तीन। अच्छा, चार बॉन्ड हो सकते हैं क्या? नहीं, मैं ये पॉइंट पे लिख देता हूं। दो एटम्स, एक एटम अलग-अलग लोगों से चार बॉन्ड बना सकता है, लेकिन दो एटम्स आपस में या तो सिंगल बॉन्ड बनाएंगे या तो डबल या तो ट्रिपल। दो ही एटम आपस में चार बॉन्ड नहीं बना सकते, पॉसिबल नहीं है। ठीक है जी, तो मैं यहां पे एक नोट का पॉइंट लिख देता हूं कि two atoms cannot form four covalent bond with each other. दो एटम्स आपस में कभी भी चार कोवेलेंट बॉन्ड नहीं बना सकते। इट इज लाइक, आओ जरा समझें, जब भी कोई एटम्स एक दूसरे के साथ कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं तो एटम के ऊपर एटम ओवरलैप होता है, एक एटम के ऊपर दूसरा एटम आता है और ओवरलैप हो जाता है। अब समझने सुनने वाली बात यह है कि अगर एक एटम दूसरे एटम के ऊपर बैठता है और ओवरलैप होता है तो ओवरलैप होने से वो ठीक है, स्टेबल तो होता है, लेकिन एटम एक दूसरे के और पास आते हैं। डबल बॉन्ड बनाने पे ओवरलैपिंग और बढ़ जाती है, ट्रिपल बॉन्ड बनाने पे ओवरलैपिंग और बढ़ जाती है। अब जब चार कोवेलेंट बॉन्ड बनेंगे ना तो ओवरलैपिंग इतनी ज्यादा हो जाती है, ओवरलैपिंग इतनी ज्यादा बढ़ जाती है कि मॉलिक्यूल स्टेबल होने के बजाय अनस्टेबल होता है। यार it is like, it is like कि आपको और मुझे सिंगल बॉन्ड बनाना है तो मैंने और आपने एक दूसरे का हाथ पकड़ लिया, ओवरलैपिंग हो गई, ठीक है, जीवन अच्छा चल रहा है। आपने और मैंने डबल कोवेलेंट बॉन्ड बनाना है तो मैंने और आपने दूसरा हाथ भी पकड़ लिया, थोड़ा सा और बॉन्ड स्ट्रांग बन गया। अब मैंने और आपने ट्रिपल बॉन्ड बनाना है तो मैंने एक हाथ दूसरा हाथ पकड़ के टांगे भी आपके ऊपर, गलत मत समझना, टांगे भी मैंने आपके ऊपर घेर ली। तो ठीक है, आप कह रहे हो मजा तो आ रहा है, लेकिन आप समझ रहे हो कि अनस्टेबिलिटी भी बढ़ रही है। अब अगर मुझे आपके साथ चौथा कोवेलेंट बॉन्ड बनाना है तो मैंने अब बचा क्या, वैसे समझ लो हम और ज्यादा पास आ गए और ज्यादा चिपक गए, बेटा हमारे बीच से हवा भी नहीं जा रही है। अब हमारे जीवन में ठीक है प्रॉब्लम्स बेसिकली बढ़ेंगी यार, मैं छः छः दिन नहाता नहीं हूँ, आप ब्रश नहीं करते हो, तो हम रिपेल ही होंगे। इसको मैं अगर केमिकल भाषा में बात करूँ तो जब ओवरलैप हो रहे होते हैं, एक एटम दूसरे एटम के ऊपर जब ओवरलैप हो रहा होगा तो ओवरलैप होने से प्रॉब्लम क्या होगी, पहली ओवरलैपिंग हुई, ठीक है, लेकिन जब ओवरलैपिंग बहुत ज्यादा हो जाएगी तो एक एटम का और दूसरे एटम का न्यूक्लियस भी तो होता है ना। आप सोचो, ओवर, ये एटम है, ये एटम ओवरलैपिंग हो गई। अब अगर ओवरलैपिंग और बढ़ गई और, और ज्यादा बढ़ गए तो भाई एटम्स के न्यूक्लियस ही एक दूसरे के इतने पास आने लग जाएंगे कि वो एक दूसरे को रिपेल करने लग जाएंगे। इसलिए इन प्रैक्टिकल लाइफ चार कोवेलेंट बॉन्ड कोई दो एटम्स के बीच में नहीं बन सकते, तीन बन सकते हैं, चार नहीं बन सकते हैं, ठीक है ना, ये आपको समझना है। तो इसलिए ये भी बात आपको ध्यान में रखनी है। अब अगर हम एक लुईस डॉट स्ट्रक्चर और करें, जैसे कि यहाँ पे Carbon है, इसके आसपास हाइड्रोजन है। अब हाइड्रोजन हम सब जानते हैं एक एक इलेक्ट्रॉन लेके रखा हुआ है और इसका स्ट्रक्चर भी बता रहा है कि इन्होंने सिंगल सिंगल बॉन्ड बनाए हैं। अब Carbon और Carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड है, Carbon और हाइड्रोजन के बीच में भी सिंगल बॉन्ड है, इस Carbon और हाइड्रोजन के बीच में भी सिंगल बॉन्ड है और Carbon और हाइड्रोजन के बीच में भी सिंगल बॉन्ड है। अब इस हिसाब से अगर बात करें तो ये एक, ये, ये, ये और ये तो हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन्स हो गए। अब अगर इसकी बात करें तो ये Carbon के हो गए और इसकी बात करें तो ये Carbon के हो गए, तो ये हो गया स्टेबलाइज, समझ गए। अभी के लिए फिलहाल ये कौन है, ये कैसे आया, ये सब छोड़ दो। ऑल दो ये इथेन गैस होती है, इसके बारे में अभी हम पढ़ लेंगे, बट अभी आप उस चीज़ की टेंशन मत लो। एक और मॉलिक्यूल करते हैं जिसको आप पहले से जानते हो, CO2। अब CO2 में होता क्या है, CO2 में अब ये तो पता ही है आपको कि ऑक्सीजन दो बॉन्ड बनाता है यार और Carbon चार, तो ये तो कॉमन सेंस है कि एक Carbon ने ऑक्सीजन के साथ दो बॉन्ड बना रखे होंगे, ये तो आपको दिमाग से करना पड़ेगा। Oxygen forms two bonds, carbon form four bond, तो हर एक Carbon ने एक ऑक्सीजन के साथ दो दो बॉन्ड बना रखे होंगे, यानी कि डबल बॉन्ड बना रखा होगा। अब ऐसे अगर मैं इसका लुईस डॉट स्ट्रक्चर बनाता हूं तो Carbon ने इधर दो इलेक्ट्रॉन शेयर किए क्योंकि डबल बॉन्ड है, और इधर भी दो इलेक्ट्रॉन शेयर किए। ऑक्सीजन के पास कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, छह, छह में से दो इलेक्ट्रॉन उसने यहाँ ले गया, बाकी चार उसके बच गए। छह में से दो इलेक्ट्रॉन वो यहाँ ले आया, बाकी चार बच गए। तो ये भी ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स हो गए, ये भी ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉन्स हो गए और ये Carbon के हो गए। अब आप गिने, सारे खुश हैं, सबके चार चार बॉन्ड पूरे हो गए। तो this is basically Lewis dot structure. इससे हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि Carbon जो है वो कैस-, कैसे एग्जिस्ट करता है, कैसे दूसरे लोगों के साथ कंपाउंड बनाता है, वो भी कौन से, कोवेलेंट कंपाउंड, ठीक है जी। अब क्योंकि हम कोवेलेंट बॉन्ड के बारे में सीख गए तो हम आगे पढ़ सकते हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं। अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की दो डेफिनेशन है। पहली वाली डेफिनेशन आपको अभी इसी वक्त समझ में आ जाएगी, बहुत ईजी है, लेकिन दूसरी वाली डेफिनेशन आपको आज समझ में नहीं आएगी। आज समझ में मतलब से मेरा कहने का अगेन मतलब है, मैं बार-बार ऐसे बोल रहा हूं, आपको इस चैप्टर के एंड तक आते आते समझ में आ जाएगी जब हम सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स छह के छह पढ़ लेंगे, यानी और आधे घंटे के अंदर और 45 मिनट के अंदर आप सेकेंड वाले डेफिनेशन भी ऑटोमेटिकली समझ लोगे। बट अगर मैं ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बात करूं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स क्या होते हैं, तो compounds containing carbon and found in nature, ऐसे कंपाउंड्स जिनमें Carbon होता है जिनमें Carbon पाया जाता है और वो नेचर में मिलते हैं। ऐसे कंपाउंड जिनमें Carbon पाया जाता है और वो नेचर में ही हमें मिलते हैं, उन्हें हम ऑर्गेनिक कंपाउंड्स बोलते हैं। बट ये सही डेफिनेशन नहीं है, ये इट इज लाइक एसिड्स की डेफिनेशन हम लोग क्या पढ़ते थे, जो खट्टे होते हैं। अब खट्टे होती है क्या डेफिनेशन हुई, जो ब्लू लिटमस को रेड में कन्वर्ट करता है, लेकिन बचपन से तो यही बोलते आ रहे थे ना। चलो एक गेम खेलते हैं, कमेंट सेक्शन पर डिफाइन करो एप्पल क्या होता है। है कोई माइका लाल या लाली तो बता दे कि एप्पल क्या होता है, जल्दी बताओ। हाँ जी, एप्पल क्या होता है, एप्पल की डेफिनेशन दे दो। तो आप नहीं दे पाओगे ना, आप बोलोगे जो लाल होता है जिसको खाने से डॉक्टर दूर रहता है, मतलब ऐसे ऐसे, तो वो डेफिनेशन थोड़ी ना है, वो तो प्रॉपर्टी हुई। तो बहुत सारी चीज़ों की परिभाषा हम उनकी प्रॉपर्टी के हिसाब से देते हैं, क्योंकि कोई डेफिनेशन ही नहीं होती। तो एसिड्स के अभी तक हम ऐसे देते आए थे, लेकिन चैप्टर में पढ़ा एसिड्स वो होते हैं जो पानी में जाने के बाद H प्लस दे देते हैं। ऐसे ही अभी फिलहाल काम चलाने के लिए बात कर रहे हैं कि ऑर्गेनिक कंपाउंड्स वो होते हैं जिनमें Carbon होता है और नेचर में पाए जाते हैं, but actually this is not the definition. Definition is ऐसे जो आपको समझ नहीं आएगी अभी, आधे घंटे 45 मिनट के बाद समझ में आएगी। जो ऐसे कंपाउंड जिनके अंदर या तो क्या हो, या तो वो कौन हो, हाइड्रोकार्बन, या उनके डेरिवेटिव्स हो। अब आपको हाइड्रोकार्बन का मतलब हो सकता है ना पता हो, लेकिन हाइड्रोकार्बन का मतलब आपको 15-20 मिनट बाद समझ में आ जाएगा। तो ऐसे कंपाउंड जो या तो हाइड्रोकार्बन हो या उन्हीं से बने वाले कंपाउंड हो, उन्हें हम लोग कहते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये वाली डेफिनेशन छोड़ दो, इस वाले पे अभी ध्यान दो। ऐसे कंपाउंड जिनमें Carbon हो और वो नेचर में पाए जाएँ, उन्हें हम ऑर्गेनिक कंपाउंड कहते हैं। बट सारे कंपाउंड जिनमें Carbon हो और वो नेचर में पाया जाए वो ऑर्गेनिक नहीं होते, इसलिए पहली वाली परिभाषा उतनी ज्यादा फेमस नहीं है। ठीक है जी, चलो अब हमें इस चैप्टर में कितने ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पढ़ने हैं। मार्क माय वर्ड्स, 11th क्लास में हमें फोर्टीन, 14 ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पढ़ने हैं। 11th क्लास के अंदर 14 ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हमें पढ़ने हैं, बहुत ज्यादा होते हैं ये। 11th क्लास के अंदर हमें 14 ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पढ़ने हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है। लेकिन 10th में हमें सिर्फ 6 ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पढ़ने हैं। टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स, उन्हीं में डाकू एक नंबर दा, 6 ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। पहला है, ऑब्वियस सी बात है, पहला है हाइड्रोकार्बन्स, जिनको हमें पढ़ना है। ये तो डाकू हैं भाई साहब, ये डाकू हैं, यही हैं सब, बाकी तो इन्हीं से बने हुए हैं, यही हैं सब, बाकी तो इन्हीं से बने हुए हैं। सेकंड हम लोग पढ़ेंगे अल्कोहल्स। माहौल मत बनाना, मुंह में पानी नहीं आना चाहिए बच्चों, क्योंकि ये वो नहीं है जो आप सोच रहे हैं, मतलब वही है लेकिन सिर्फ वही नहीं है। Aldehydes, ketones, halo alkanes and finally carboxylic acids.
ये छह ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम लोगों को इस चैप्टर में पढ़ने हैं और मेरे यकीन मानिए हाइड्रोकार्बन में हमें आधा घंटा 45 मिनट लगेंगे, बाकी सब के अंदर पाँच मिनट पाँच मिनट पाँच मिनट पाँच मिनट पाँच मिनट में लगेंगे। क्योंकि आप समझ नहीं रहे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स कौन है? जो खुद हाइड्रोकार्बन है या उनके डेरिवेटिव है, जो हाइड्रोकार्बन है या उन्हीं से बने हुए हैं, या उन्हीं से बने हुए तो जैसे ही आप हाइड्रोकार्बन पढ़ लोगे, जिसमें हमें लगेंगे आधा घंटा पैंतालीस मिनट, उसके बाद मेरा यकीन मानिए ऑटोमेटिकली ये छह के छह बचे हुए पाँच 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 मिनट से ऊपर नहीं लगेगा। पाँच पाँच मिनट तो मैं शायद ज्यादा ही बोल रहा हूँ, दो मिनट तीन मिनट से ऊपर नहीं लगेगा और एक कंपाउंड हो जाएगा, फिर हो जाएगा, क्योंकि बाकी सब उन्हीं से बने हुए हैं। और फिर इन छह ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को पढ़ने के बाद हम लोग नेमिंग करेंगे और नेमिंग करने के बाद फिर हम लोग चलेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज की तरफ। ठीक है जी, ब्रांच ब्रांच का खेल साथ साथ ही निपटा देंगे। ठीक है जी, डन है, छह ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हम लोगों को पढ़ने हैं। चलिए भाई, तो फाइनली आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हाइड्रोकार्बन्स के बारे में। ये छह ऑर्गेनिक कंपाउंड्स तो हमें इस चैप्टर में पढ़ने ही है। अब हम बात करेंगे हाइड्रोकार्बन्स के बारे में। हाइड्रोकार्बन्स क्या हैं इनको समझते ही बाकी मैंने बताया आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड को समझने में बिल्कुल भी मुश्किलें आपको नहीं होने वाली हैं। अब हाइड्रोकार्बन्स कौन से ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं? तो ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड जिनके अंदर आपको सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन मिलेगा और कुछ भी नहीं मिलेगा। दुनिया में 120, 122, 118 जितने भी कह लो उतने एलिमेंट्स हैं, लेकिन पॉइंट ये है कि हाइड्रोकार्बन्स ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होंगे जिनमें आपको सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन ही मिलेगा। सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन अगर किसी कंपाउंड में है तो उसे हाइड्रोकार्बन कहा जाएगा। एग्जाम्पल के तौर पे, एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि सी एच फोर, अभी आप फिलहाल शायद इन्हें नहीं जानते होंगे लेकिन जान जाएंगे, C two H six, C five H ten, ये सारे के सारे हाइड्रोकार्बन्स हैं। कैसे पता लग रहा है हाइड्रोकार्बन्स है? क्योंकि इनके अंदर सिर्फ कार्बन और हाइड्रोजन है, आप देख सकते हैं, और तीसरा कोई भी एलिमेंट आपको इनके अंदर नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ कार्बन मिलेगा और हाइड्रोजन मिलेगा और तीसरा कोई एलिमेंट नहीं मिलेगा। तो ऐसे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को हम लोग हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। अब हाइड्रोकार्बन्स जो हैं वो मेजरली दो टाइप के होते हैं, सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड। अब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कौन से होते हैं? ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें कार्बन कार्बन के बीच में आपको सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड मिलेगा। ऐसे हाइड्रोकार्बन्स जिनमें कार्बन कार्बन में आपको सिंगल कोवेलेंट मिले। जैसे कि हमारे पास मान लो ये दो कार्बन है, अब इस दो कार्बन के अंदर हमें आप देख सकते हो कि कार्बन और कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड ही मिल रहा है, बाकी तो एच लगेंगे ही। कार्बन की वैलेंसी फोर होती है, उसको सेटिस्फाई करने के लिए एच तो आएंगे ही। लेकिन अगर हम ऐसे बात करें कि कार्बन और कार्बन के बीच में कितने बॉन्ड है तो आंसर है सिंगल है। ऐसे को हम लोग सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अगर मैं आपको यहाँ पे एक और एग्जांपल दूं, जैसे कि ये है, मान लो अभी मैंने एच नहीं लगाया, लेकिन एच लगाने से पहले ही पता हो Carbon Carbon में सिर्फ सिंगल सिंगल बॉन्ड है, तो उसे हम बोल देंगे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। अब जैसे कि इसका एक बॉन्ड पूरा हुआ है तो भैया चार वैलेंसी पूरी करने के लिए इसके पास तीन और हाइड्रोजन आएंगे, सिंपल है। इसके भी दो बॉन्ड पूरे हुए हैं तो दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे। इसके भी दो बॉन्ड पूरे हुए हैं तो दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब है कि ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें Carbon Carbon के बीच में आपको सिंगल बॉन्ड मिलेगा उन्हें कहा जाएगा सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है जी। अब जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं उनको एल्केन्स भी कहा जाता है। अभी हम इनके जब नामकरण सीखेंगे तो हम इन्हें एल्केन्स ही कहेंगे, लेकिन सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स को एल्केन भी कहा जाता है। एक बात और ध्यान रखिएगा, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स का एक जनरल फॉर्मूला होता है जो कि होता है C N H two N plus two. इसका मतलब है इनके पास जितने भी Carbon होंगे उसके दुगने से दो ज्यादा हाइड्रोजन होंगे। इनके पास जितने भी Carbon होंगे उसके <clears throat> दुगने से <coughs> सॉरी उनके दुगने से दो ज्यादा हमारे पास क्या होंगे, हाइड्रोजन। तो आओ चेक कर लेते हैं, जैसे इसके पास दो Carbon है तो दो का दुगना हुआ चार, चार और दो छह, तो आप गिन सकते हैं इनके पास छह हाइड्रोजन आपको मिलेंगे। यहाँ पे देखो तो Carbon हमारे पास चार है, चार दूनी आठ, आठ और दो दस आपको हाइड्रोजन मिलेंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब है ऐसे हाइड्रोकार्बन्स जिनमें सिंगल सिंगल बॉन्ड होता है उनको सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं, उनको एल्केन्स भी कहते हैं, और उनका जनरल फॉर्मूला हमारे पास C N H two N plus two हमेशा रहता है। यानी इनके पास जितने भी हाइड्रोजन जितने भी Carbon होंगे उसके दुगने से दो ज्यादा हाइड्रोजन होंगे। जैसे कि यहाँ यहाँ चेक करते हैं, अब एक दो तीन चार Carbon है, अब चार दूनी आठ, आठ और दो दस हाइड्रोजन आपको यहाँ पे मिलेंगे जो कि मिल भी रहे हैं, ठीक है ना। तो इन्हें बोलते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। फिर आते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। इनमें Carbon Carbon के बीच में डबल या फिर ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड भी हो सकता है। हम ये बात कर चुके हैं कि दो एटम्स के बीच में चार कोवेलेंट बॉन्ड नहीं हो सकते हैं, लेकिन डबल और ट्रिपल जरूर हो सकता है। तो अगर Carbon Carbon के बीच में डबल या Carbon Carbon के बीच में अगर ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड हुआ तो पहली बात तो उन्हें अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कहा जाएगा। इसमें से एल्कीन्स बोला जाएगा जब डबल बॉन्ड होगा, और एल्काइंस बोला जाएगा जब ट्रिपल बॉन्ड होगा, और एल्काइंस बोला जाएगा जब ट्रिपल बॉन्ड होगा, है ना। मैं आपको दोनों के एग्जाम्पल दे रहा हूं। पहले मैं आपको डबल बॉन्ड यानी कि एल्कीन्स के एग्जाम्पल दे रहा हूं। जैसे कि Carbon है और Carbon है, उसके बीच में डबल बॉन्ड आ गया। अब Carbon को टोटल ओवरऑल चार बॉन्ड बनाने होते हैं, लेकिन उसने भी दो बॉन्ड बना रखे हैं, तो दो दो और हाइड्रोजन लग जाएंगे। हाइड्रोजन जितने कम हमारे पास बॉन्ड है उतने हाइड्रोजन यहाँ पर लग जाएंगे, क्योंकि हाइड्रोकार्बन है तो Carbon के साथ हाइड्रोजन ही लगे होंगे। अगर मैं इसी का आपको एक और एग्जांपल दे दूं भाई, जैसे कि यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया तो अब यहाँ पे दो बॉन्ड हो गए तो दो और हाइड्रोजन आ जाएंगे। यहाँ पे देखो दो और एक तीन हो गए तो एक और हाइड्रोजन आ जाएगा। यहाँ दो बॉन्ड हुए हैं तो दो, क्योंकि टोटल चार बॉन्ड हमें करना है, ये बस आपको ध्यान रखना है। तो ये दोनों एग्जाम्पल अनसैचुरेटेड के हैं, लेकिन उसी में एल्कीन्स के भी हैं। और ऐसे अगर मैं आपको यहाँ पे एल्काइंस के एग्जाम्पल दे दूं तो Carbon और Carbon में यहाँ पे अगर ट्रिपल बॉन्ड हो गया तो फिर तीन बॉन्ड Carbon के पूरे हो गए, तो एक बॉन्ड हमारे पास यहाँ पे और आ जाएगा, एक बॉन्ड हमारे पास यहाँ पे और आ जाएगा, है ना। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ एक दो तीन चार पाँच छः आ गए। अब मान लो कहीं पे भी किसी भी एक जगह, मान लो यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड लग गया, कहीं पे भी ट्रिपल बॉन्ड लगा हो सकता है, इसका एक बॉन्ड पूरा हो गया तो तीन और हाइड्रोजन यहाँ पे आ जाएंगे। इसके तीन चार बॉन्ड हो गए तो एक भी हाइड्रोजन, इसके भी चार हो गए तो एक भी नहीं, इसके यहाँ पे दो हाइड्रोजन आ जाएंगे, इसके यहाँ पे दो हाइड्रोजन आ जाएंगे और इसके यहाँ पे तीन हाइड्रोजन आ जाएंगे। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में भी एल्कीन्स और एल्काइंस दो प्रकार के अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स रहते हैं। अब जैसे कि एल्केन्स में यानी कि सिंगल बॉन्ड वालों का जनरल फॉर्मूला था C N H two N plus two, ऐसे ही एल्कीन और एल्काइन का भी जनरल फॉर्मूला रहता है। क्या जनरल फॉर्मूला रहता है, आओ जरा चेक करें। तो इनका जनरल फॉर्मूला रहता है C N H two N, that's it. और इनका जनरल फॉर्मूला रहता है C N H two N minus two. इनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N, इनका जनरल फॉर्मूला होता है C N H two N minus two. यानी एल्केन्स में यानी सैचुरेटेड में हाइड्रोजन डबल से दो ज्यादा थे, इसमें डबल होंगे और इसमें डबल से दो कम होंगे। लेकिन ध्यान रखना ये जनरल फॉर्मूला टेंथ तक वैलिड है, क्योंकि इलेवेंथ में या और हायर क्लासेस में आप क्या देखोगे कि एक ही चेन के अंदर आपको एक से ज़्यादा डबल और ट्रिपल बॉन्ड भी मिल सकते हैं, तो ये जनरल फॉर्मूला वैलिड नहीं रहेगा। ये दोनों जनरल फॉर्मूला कब वैलिड है, जब एक चेन में एक ही जगह पर डबल बॉन्ड है। अगर इधर भी डबल आ गया, इधर भी डबल आ गया, जो टेंथ में नहीं होने वाला है सीबीएसई बोर्ड के हिसाब से, तो ये जनरल फॉर्मूला लगेगा। ऐसे ही अगर यहाँ पे एक ट्रिपल बॉन्ड आ गया है तो ये वाला जनरल फॉर्मूला आपको लगाना है। आओ चेक करते हैं दोनों जनरल फॉर्मूले सही हैं भी कि नहीं। जैसे कि ये कह रहा है कि जितने भी Carbon होंगे उसके दुगने हाइड्रोजन होंगे। आओ चेक करें, यहाँ पे Carbon कितने हैं, दो, तो दो का दुगना हो गया चार, तो चार हाइड्रोजन होने चाहिए जो कि हैं भी। ऐसे यहाँ पे एक दो तीन चार, चार का दुगना आठ, आप गिन सकते हैं आठ हाइड्रोजन होंगे ही होंगे, होने ही चाहिए, उसके बगैर कैसे काम चलेगा। यहाँ पे जितने भी Carbon है उसके दुगने से दो कम हाइड्रोजन है। जैसे यहाँ पे दो Carbon है तो दो का दुगना कितना हो गया चार, चार में से दो गए, दो आ गए हाइड्रोजन। ऐसे एक दो तीन चार पाँच छः, छः दूनी बारह, बारह में से दो गए, दस हाइड्रोजन यहाँ पे होने चाहिए। आप देख सकते हैं कि दस हाइड्रोजन है भी। तो ऐसे हाइड्रोकार्बन जिनमें डबल या ट्रिपल हो उन्हें अनसैचुरेटेड कहेंगे, डबल वालों को हम लोग कह देंगे एल्कीन और ट्रिपल वालों को हम लोग कह देंगे एल्काइन। कूल है, डन है, चार हो नहीं सकते, ये बात हो चुकी है पक्का। अब अगर हम लोग बात करें IUPAC naming of hydrocarbons, hydrocarbons की आईयूपीएसी नेमिंग की हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। IUPAC stands for International Union of Pure and Applied Chemistry. International Union of Pure and Applied Chemistry एक ब्रांच होती है केमिस्ट्री की, एक डिवीजन होता है जो नॉमेनक्लेचर या इन सब पे डील करता है, ठीक है ना। यही डिसाइड करता है कि किसी भी ऑर्गेनिक कंपाउंड का नामकरण कैसे होगा। अब किसी भी आईयूपीएसी नेम में दो पार्ट होते हैं, एक होता है प्रीफिक्स, प्रीफिक्स डिसाइड होता है नंबर ऑफ Carbon से, प्रीफिक्स डिसाइड होता है नंबर ऑफ Carbon से, है ना। कैसे, आओ, अगर नंबर ऑफ Carbon एक है, दो है, तीन है, चार है, पाँच है, छः है, सात है, आठ है, नौ है और दस है, तो हमारे पास एक प्रीफिक्स लगता है। क्या, जैसे एक Carbon है तो आपको नाम के आगे मिथ लगाना है, दो है तो आपको इथ लगाना है, तीन है तो आपको प्रॉप लगाना है, चार है तो आपको ब्यूट लगाना है, पाँच है तो आपको पेंट लगाना है, छः है तो आपको हेक्स लगाना है, सात है तो आपको हेप्ट लगाना है, आठ है तो आपको ऑक्ट लगाना है, नौ है तो आपको नॉन लगाना है और दस है तो आपको डेक लगाना है। ये आपके नामकरण प्रीफिक्स यानी नाम के आगे क्या आना है, ये नंबर ऑफ Carbon डिसाइड करेंगे। अभी भी नहीं समझ में आया तो अभी आपको समझ में आ जाएगा। अब आता है नाम के पीछे यानी कि सफिक्स क्या लगाना है। अब सफिक्स जो है वो कौन डिसाइड करता है, तो सफिक्स डिसाइड होता है कि आपका फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, मतलब आप एल्केन है, एल्कीन है या एल्काइन है। यानी कि आपके पास Carbon Carbon में सिंगल सिंगल बॉन्ड है तो मैंने बताया एल्केन है, डबल है तो एल्कीन और ट्रिपल है तो एल्काइन है। तो अगर आप एल्केन हैं तो नाम के पीछे यानी सफिक्स आपको लगाना होगा एन। अब इसका मतलब समझ में आएगा। अगर आप एल्कीन हैं तो नाम के पीछे आपको लगाना होगा इन, और ऐसे ही अगर आप एल्काइन हैं तो नाम के पीछे आपको लगाना होगा आइन। अब इसका मतलब क्या समझते हैं, मान लो यहीं से शुरू कर लेते हैं, आपको बोल रखा है सी थ्री एच एट, तो सबसे पहले तो आपने ये देखना है कि कितने Carbon है। तो आप देख सकते हैं कि इसके पास तीन Carbon है। तीन Carbon का मतलब हमने आपको बताया है प्रॉप है, तो ये हो गया प्रॉप, ठीक है जी। अब ये एल्केन है, एल्कीन है, एल्काइन है, तो जनरल फॉर्मूला के हिसाब से इसमें दुगने से दो हाइड्रोजन ज्यादा है, three into two six, six plus two eight, तो दुगने से दो हाइड्रोजन ज्यादा है, तो इसका मतलब ये हो गया एक एल्केन, तो इसका नाम हो गया प्रोपेन। कितना सिंपल है, देखो एल्केन है तो इसलिए हमने नाम के पीछे लगा दिया एन, और तीन Carbon है तो नाम के आगे लगा दिया प्रॉप, तो नाम हो गया प्रोपेन, ठीक है जी। ऐसे ही अगर बात करें तो सी फाइव एच ट्वेल्व आ गया। अब ये आप मुझे सबसे पहले बताओ ये कौन है भाई, एल्केन है, एल्कीन है या एल्काइन है? तो आंसर है इसमें दुगने से दो ज़्यादा क्या है, हाइड्रोजन। कैसे भाई, पाँच Carbon है, पाँच का दुगना दस हो गया और दस से दो तो ये एल्केन हो गया। पाँच Carbon का मतलब हो गया पेंट। अब ये एल्केन है तो सब में सिंगल बॉन्ड, तो नाम आ गया पेंटेन, है ना भाई। तो इस तरीके से नामकरण हो जाएगा, ठीक है जी। ऐसे अगर मैं बात करूं मान लो सी सेवन एच फोर्टीन की, तो इसमें जो हाइड्रोजन है वो एग्जैक्टली डबल है, और जब हाइड्रोजन डबल हो तो उसको हम नहीं बताया, उसे हम एल्कीन कहेंगे। तो सात Carbon के लिए वी यूज हेप्ट। अब ये एल्कीन है तो नाम के पीछे आ जाएगा ईन, तो नाम हो जाएगा इसका हेप्ट ईन, नाम हो जाएगा इसका हेप्ट ईन। ऐसे ही मान लो सी फाइव एच या सी फाइव तो कर लिया, आओ <clears throat> कुछ और लेते हैं। मान लो आया हमारे पास सी टू एच टू, ठीक है जी। पहली बात तो दो Carbon है तो इसको हम बोल देंगे एथ, ठीक बात। अब हाइड्रोजन जो है वो दुगने से दो कम है, दो का दुगना चार, चार से भी दो कम है दो, तो ये एल्काइन है, तो नाम हो गया इथाइन, ठीक है जी। एक आखिरी करें अगर सी फाइव एच टेन, तो पाँच Carbon है तो पेंट हो गया। अब सब में देखा जाए तो फॉर्मूला है सी फाइव एच टेन, मतलब कि हाइड्रोजन Carbon से दुगने हैं। अब अगर हाइड्रोजन Carbon से दुगने हैं तो नाम के पीछे ईन आ जाएगा, यानी कि एल्कीन आ जाएगा, तो नाम हो जाएगा पेंटीन। सिंपल है, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है भाई, ठीक है। तो इसके नामकरण जो है वो करेंगे, लेकिन जब आपको ये एक्सपैंडेड स्ट्रक्चर दे रखा होगा, मतलब कि स्ट्रक्चर को खोल के दे रखा होगा, तो आपको डबल बॉन्ड की पोजीशन वगैरह भी मेंशन करनी पड़ेगी। यानी कि मान लो C H three C H double bond C H C H two C H two और सी एच थ्री। अब जैसे आपको ये कंपाउंड दे रखा है, ठीक है। अब इसमें एक दो तीन चार पाँच छः Carbon है, तो अगर ये ऐसे लिखा होता सी सिक्स एच ट्वेल्व तो इसका नाम हम हेक्सीन लिख देते हैं। लेकिन अब हमें यहाँ पे साफ दिख रहा है कि डबल बॉन्ड की पोजीशन कहाँ है, तो हमें पोजीशन भी दिखानी है। पोजीशन कैसे दिखानी है, आपको अपनी चेन को नंबर करना है, इस तरीके से नंबर करना है कि डबल बॉन्ड को छोटे से छोटा नंबर मिले। जैसे कि अगर मैं यहाँ से नंबर करूँगा तो इसको one two three four five six, तो पहला Carbon जिस पर डबल बॉन्ड आया वो टू है, तो यानी डबल बॉन्ड की पोजीशन टू हो जाएगी। लेकिन अगर मैं यहाँ से नंबर करूँगा तो वन टू थ्री फोर मिलेगा, तो छोटा नंबर यहाँ से मिल रहा है तो हमने नंबर ऐसे किया। छः Carbon है तो हेक्स आ गया। अब टू पे आप देख सकते हैं डबल बॉन्ड है, तो इसका नाम हो जाएगा हेक्स टू ईन। इसका नाम हो जाएगा हेक्स टू ईन। क्यों हो जाएगा इसका नाम हेक्स टू ईन? क्योंकि इसमें जो ईन है यानी डबल बॉन्ड है वो सेकंड पे लगा हुआ है। नाम और नंबर के बीच में हमेशा एक डैश आता है। नहीं समझ में आया तो आओ एक और एग्जांपल करते हैं।
C H three C H two C triple bond C C H two C H three. जैसे कि ये है, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः, अच्छा इसमें भी छः ही हो गए, चलो कोई बात नहीं, छः है, छः का मतलब हो गया हेक्स। अब इसमें जो ट्रिपल बॉन्ड है उसकी हमें पोजीशन दिखानी पड़ेगी, तो एक दो तीन ऐसे जाऊंगा तीन मिलेगा, एक दो ऐसे जाऊंगा तो भी तीन मिलेगा, तो कहीं से भी चले जाओ उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बिकॉज हर जगह जाने से आपको तीन ही मिलेगा। तो हेक्स थ्री पे ट्रिपल बॉन्ड है, तो ट्रिपल बॉन्ड को हम लोग बोलते हैं आइन, तो हेक्स थ्री आइन हो जाएगा। क्या एक चेन में एक से ज़्यादा डबल, एक से ज़्यादा ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकते हैं? बिल्कुल हो सकते हैं, बट आपको बनाने नहीं है, मतलब टेंथ के सिलेबस में नहीं है वो। एक से ज़्यादा क्यों नहीं हो सकते? बिल्कुल हो सकते हैं, लेकिन हमारी टेंथ क्लास के सिलेबस में वो नहीं है, ठीक है ना, ऐसा हो जाएगा। ठीक है, एक और करते हैं आखिरी, जैसे कि यहाँ पे आ गया double bond C H two, C H three C H two C H double bond C H two C H two C H two C H three. यहाँ पे एक गलती है मैंने, अगर आपने पहचाना हो तो यहाँ पे एक ही एच आएगा, ठीक है जी। अब इसका नामकरण करेंगे तो पहले होता है एक दो तीन चार पाँच छः सात हैं, सात का मतलब क्या हो गया, हेप्ट। अब ये डबल बॉन्ड कहाँ लगा हुआ है देखो तो एक दो तीन पे, या फिर एक दो तीन चार, नहीं तीन पे, तो हेप्ट थ्री इन हो गया। यानी अगर ऐसे करके आपको स्ट्रक्चर दे रखे हैं तो आपको नहीं पता कि वो डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कहाँ है, तो आप इनका नॉर्मल नाम लिख दोगे। लेकिन अगर उन्होंने आपको ऐसे स्ट्रक्चर दिया कंडेंस, तो आपको उसकी पोजीशन भी लिखनी पड़ेगी। वैसे सीबीएसई के सिलेबस में चांसेस कम है कि ये पोजीशन वाले आएँ, बट फिर भी मैंने ऑन अ सेफर साइड आपको ये करा दिए हैं। डन है। एक में डबल और ट्रिपल दोनों भी हो सकते हैं, लेकिन वो अभी हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है। बात समझ में आ गई? ठीक है, तो यहाँ पे आ, कुछ होमवर्क मैं आपको दे देता हूँ, ठीक है जी। जैसे कि सी टू एच फोर, इसके सबके नाम ही करना है आपको, C three H eight, C nine H eighteen, C seven H twelve, C ten H twenty two, ठीक है। इन पांच के नामकरण आपको करना है, ठीक है जी। और ये जो पीपीटी है, इसकी पीपीटी आपको Telegram, नीचे डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक होगा, Telegram पे मिलेगी। और हो सकता है इन पांचों के आंसर भी हम Telegram पे भेज दें या फिर कभी डिस्कस करना, ज़्यादा मुश्किल तो ये है नहीं, लेकिन नीचे Telegram का लिंक होगा, उस पर आपको पीपीटी वगैरह मिलेगी, ठीक है जी, डन है। तो ये तो बात हुई कि हाइड्रोकार्बन्स की नेमिंग कैसे करते हैं। अब बात आती है ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन्स की। तो हमारे पास हाइड्रोकार्बन्स जो होते हैं वो ब्रांच्ड फॉर्म में भी हो सकते हैं। अब अगर हाइड्रोकार्बन्स हमारे पास ब्रांच्ड फॉर्म में हुए तो फिर कैसे काम करना है। हाइड्रोकार्बन्स ही अगर हमारे पास ब्रांच्ड फॉर्म में आते हैं, ब्रांच मतलब इसका ब्रांच का मतलब क्या होता है, सबसे पहले तो ब्रांच का मतलब समझते हैं। C H three C H two C H C H two C H three और यहाँ पे मान लो सी एच थ्री लगा हुआ है। अब अगर आप इस कंपाउंड को देखें तो ये कंपाउंड में मैं आपको बोलूं कि लॉन्गेस्ट चेन चुनो, एक चेन बनाओ जिसमें सारे Carbon आ जाएं। तो अगर आप ये वाली चेन लेते हो तो ये वाली चेन अगर आप लेते हो तो ये वाला Carbon बाहर रह जाएगा, ये वाला, है ना, one two three four five carbon की चेन लेते हो तो ये वाला बाहर रह जाएगा। अगर आप वन टू थ्री फोर इनकी चेन लेते हो तो ये वाला बाहर रह जाएगा। मतलब कोई भी चेन ले लो, चेन मतलब कॉन्टिन्यूस नंबर ऑफ कार्बन्स ले लो, आपके नंबर ऑफ कार्बन्स जितने मर्जी की चेन ले लो, ये बात ध्यान रखना कि नंबर ऑफ Carbon अगर बाहर रह रहा है तो ऐसे हाइड्रोकार्बन को हम लोग ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन बोलते हैं, जिसमें मैं जितने भी कोशिश कर लूँ सारे हाइड्रोकार्बन्स मैं चेन के अंदर नहीं ले पाऊंगा, कुछ ना कुछ हाइड्रोकार्बन चेन के बाहर रह ही जाएंगे। ऐसे केस में हम उस हाइड्रोकार्बन को ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अब ब्रांच्ड हाइड्रोकार्बन की नेमिंग कैसे करते हैं, इसके कुछ रूल्स होते हैं। सबसे पहला होता है सेलेक्ट लॉन्गेस्ट चेन, आपको लॉन्गेस्ट चेन चुननी है, वो कैसे चुनते हैं बता रहा हूँ। इसके बाद जो भी Carbon चेन के बाहर रह जाएंगे उनको आप एल्काइल ग्रुप्स कहोगे। जो भी Carbon चेन के बाहर रह जाएंगे उनको आप एल्काइल ग्रुप्स कहोगे। जैसे कि एक Carbon है तो मिथाइल बोल दोगे, अभी नाम कराऊंगा समझ जाओगे, दो हैं तो इथाइल बोल दोगे, तीन है तो प्रोपाइल बोल दोगे। इसके बाद आपको अपनी चेन को इस तरीके से नंबर करना है कि आपके जो एल्काइल ग्रुप्स हैं उनको छोटे से छोटा नंबर मिले। आपको अपनी चेन को इस तरीके से नंबर देना है कि जो एल्काइल ग्रुप्स हैं उनको छोटे से छोटा, स्मॉलेस्ट से स्मॉलेस्ट नंबर मिलना चाहिए। और इसके बाद लिखा हुआ है आपको एल्काइल ग्रुप का नाम हमेशा अपनी मेन चेन से पहले लिखना है। ये तो इतिहास गवाह है कि जब ये चार कानून पढ़ाए जाते हैं तो बच्चा बिल्कुल भी नहीं समझ पाता कि ये क्या है, लेकिन जब इसके ऊपर क्वेश्चंस और एग्जाम्पल कराए जाएंगे ना, आप समझ जाओगे कि ये क्या बात हो रही है यहाँ पे। ठीक है जी, चलो आओ शुरुआत करते हैं। जैसे सबसे पहले बहुत ही सिंपल से एग्जाम्पल से शुरुआत करें, जैसे कि ये, अब जैसे कि ये एक ब्रांच हाइड्रोकार्बन है, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेप है कि आपको अपनी लॉन्गेस्ट चेन जो है वो सेलेक्ट कर लेनी है और डब्बे में डाल लेनी है। जैसे कि वन टू थ्री Carbon या फिर वन टू थ्री या फिर वन टू थ्री। अब कहीं से भी मैं लॉन्गेस्ट चेन लूँ, तीन Carbon की मिल रही है, तो जब भी आपको लॉन्गेस्ट चेन टेढ़े और सीधे में भी बराबर ही मिल रही हो, हमेशा सीधा ही जाना है। मतलब क्या है समझाता हूँ। ये हमने हमारी लॉन्गेस्ट चेन चुन ली है, ये हमने हमारी लॉन्गेस्ट चेन चुन ली। अब जो चेन के बाहर आ गया है वो हमारे लिए एल्काइल ग्रुप हो गया है। तो पहला पॉइंट आपने क्या बोला था, सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट चेन चुन ली। दूसरा पॉइंट क्या था, जो भी Carbon चेन के बाहर आएंगे वो हमारे लिए एल्काइल ग्रुप हो जाएंगे, इथाइल, मिथाइल, प्रोपाइल, ठीक है। उसके बाद आपको अब चेन को इस तरीके से नंबर करना है कि इन एल्काइल ग्रुप्स को छोटे से छोटा नंबर मिले। तो अगर मैं इसको वन टू थ्री दूंगा तो ये टू पे आएगा, मैं वन टू थ्री दूंगा तो भी टू पे आएगा। तो आंसर है मैं इसे कहीं से भी नामकरण कर दूं, इस एल्काइल ग्रुप को टू पे ही नंबर मिलने वाला है।
ठीक है जी। उसके बाद लास्ट पॉइंट लिखा हुआ था कि आपको अब नामकरण लिखते वक्त एल्काइल ग्रुप का नाम पहले लिखना है और मेन चेन का बाद में। अब यहाँ पे क्योंकि एक Carbon है तो एक Carbon जब चेन के बाहर आएगा उसको हम बोलेंगे मिथाइल। क्या बोलेंगे? मिथाइल। अब ये टू पे बैठा हुआ है तो नामकरण कैसे होगा देखना, टू, टू पे बैठा हुआ है मिथाइल, टू पे बैठा हुआ है मिथाइल। कितने Carbon है? तीन Carbon की मेन चेन है तो प्रॉप, सिंगल बॉन्ड ही है तो एन, तो नाम हो गया टू मिथाइल प्रोपेन। दोबारा बोल रहा हूँ, टू पे बैठा हुआ है मिथाइल, है ना, जो भी चेन के बाहर आएंगे वो एल्काइल ग्रुप है। एक Carbon बाहर आया तो मिथाइल, दो आए तो इथाइल, तीन आए तो प्रोपाइल, चार आए तो ब्यूटाइल, चार वैसे तीन चार वैसे आएंगे नहीं, बट अगर एक आया तो मिथाइल। अब वो मिथाइल कहाँ बैठा हुआ है? टू पे, तो टू मिथाइल प्रोपेन। अरे अभी और कर रहे हैं यार, घबराओ मत। जैसे कि मान लो C H three, C H two, C H, C H two, C H two, C H three, और यहाँ पे मान लो सी एच थ्री आ गया। तो सबसे पहला काम क्या आपका, सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट चेन। तो आपको लॉन्गेस्ट चेन चुन लेनी है। तो ये आपकी लॉन्गेस्ट चेन हो गई, ये आपकी लॉन्गेस्ट चेन हो गई, है ना, आप चेक कर लो, इससे बड़ी चेन तो कहीं आपको मिलेगी नहीं। अब इस लॉन्गेस्ट चेन में ये हमारे पास वन है, टू है, थ्री है, वन टू थ्री फोर या वन टू थ्री। तो आंसर है अगर मैं इसको यहाँ से नंबर दूंगा तो वन टू थ्री मिलेगा, यहाँ से दूंगा तो वन टू थ्री फोर मिलेगा, तो ऑब्वियसली थ्री दूंगा। अब इसका नाम पहले आएगा तो थ्री, ये एक Carbon बाहर, एक Carbon को हम लोग बोलेंगे मिथाइल, तो नाम हो गया थ्री मिथाइल। छः Carbon है तो हेक्स, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम हो गया थ्री मिथाइल हेक्सेन, नाम हो गया थ्री मिथाइल हेक्सेन। समझ गए? नहीं समझे तो आओ जी और एग्जाम्पल लेते हैं, जब तक समझ नहीं आएगा समझाते रहेंगे। C H three, C H two, C H, C H two, C H three, C H two, C H three. अब सबसे पहला काम लॉन्गेस्ट चेन चुनना है, तो एक दो तीन चार पाँच, एक दो तीन चार पाँच या एक दो तीन चार पाँच। तो आंसर है कहीं से भी जाओ आपको जो लॉन्गेस्ट चेन मिलेगी वो पाँच Carbon की मिलेगी। तो जब हर जगह से पाँच की मिलेगी तो फिर टेढ़ा क्यों जाना, सीधा जाएंगे। अब बताओ चेन के बाहर हमें कितने Carbon मिल रहे हैं, अब बताओ चेन के बाहर हमें कितने Carbon मिल रहे हैं। तो आंसर है चेन के बाहर हमें दो Carbon लगातार मिल रहे हैं। अब जब भी चेन के बाहर हमें दो Carbon मिलेंगे उन्हें हम क्या बोलेंगे, एल्काइल ग्रुप्स। क्या बोलेंगे, एल्काइल। एक Carbon है तो मिथाइल, दो है तो इथाइल। तो यहाँ पे दो Carbon बाहर है तो इथाइल। अब बात आई नंबरिंग की, तो वन टू थ्री या वन टू थ्री, तो आंसर है one two three four five, कहीं से भी दे लो थ्री ही आना है। और चेन के बाहर पहले एक Carbon था तो आपने मिथाइल यूज किया था, अब दो Carbon है, दो Carbon है तो थ्री पे कौन आ गया हमारे पास, इथाइल।
तीन पे कौन आ गया हमारे पास? इथाइल। पाँच Carbon की चेन है तो आ गया पेंट, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम आ गया थ्री इथाइल पेंटेन, नाम आ गया थ्री इथाइल पेंटेन, नाम आ गया थ्री इथाइल पेंटेन। डन है? आसान है यार। बोलो क्या दो मिथाइल भी बाहर आ सकते हैं? हाँ, क्यों नहीं आ सकते? आओ जरा समझे। ये वाला थोड़ा ध्यान से देखना है आपको, ये वाला थोड़ा ध्यान से देखना है। अब जैसे कि ये कंपाउंड है, अब इसमें आप लॉन्गेस्ट चेन चुन लो, मतलब आप पूरा दिमाग लगा लो तो भी लॉन्गेस्ट चेन यही वाली ही आएगी, ठीक है जी। अब चेन के बाहर आप देख सकते हैं, सॉरी चेन के बाहर आप देख सकते हैं कि हमें दो Carbon मिल रहे हैं। अब आप मुझे बताओ ये दो Carbon ऊपर वाले की तरह एक साथ बाहर हैं या अलग-अलग हैं? तो आंसर है अलग-अलग हैं। अगर वो एक ही चेन की फॉर्म में बाहर होते तो इसको हम लोग बोल देते इथाइल, लेकिन अगर दो Carbon अलग-अलग हैं तो यहाँ पे दो मिथाइल हैं, दो अलग-अलग मिथाइल हैं। अब जब भी दो अलग-अलग मिथाइल आएँगे तो उनको ऐसे डाई मिथाइल करके लिखना है। जैसे पहली बात तो नंबर दे देते हैं, वन टू थ्री फोर। अब ये टू पे मिथाइल है, टू पे ही मिथाइल है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टू कॉमा टू। इसका नाम हो जाएगा टू कॉमा टू। क्यों? क्योंकि दोनों मिथाइल टू टू पे बैठे हुए हैं और दोनों की पोजीशन लिखनी है और दोनों की पोजीशन के बीच में कॉमा आएगा। जैसे नाम और नंबर के बीच में हमेशा डैश आ रहा है, ऐसी दो नंबर के बीच में हमेशा कॉमा आएगा। तो टू कॉमा टू, ये दोनों के दोनों मिथाइल हैं, तो two comma two di methyl, two comma two di methyl, क्योंकि दो मिथाइल हैं। इसको हम इथाइल नहीं बोल सकते, इथाइल इसलिए नहीं बोल सकते क्योंकि ये इथाइल है ही नहीं। इथाइल का मतलब क्या होता है? जब दो Carbon एक साथ बैठे जैसे ऊपर बैठे हुए थे, तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टू टू डाई मिथाइल, और एक दो तीन चार Carbon है, चार Carbon है तो ब्यूटेन इसका नामकरण हो जाएगा। डन है? आसान है यार, कुछ भी नहीं है, ठीक है। आओ तो एक और कराता हूँ, फिर तीन होमवर्क दे दूँगा। C H three, C H two, C H, C H, C H two, C H three. चलो ऐसा करो, ऐसा करो, करो इसको, लो तीस सेकेंड और जल्दी से करो, निपटाओ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है, कमेंट सेक्शन पे आंसर जरूर लिखोगे। टाइम स्टैम्प देख लो कितना मिनट हो रहा है वीडियो में, उसके हिसाब से आंसर लिखो। मैं अगले क्लास में नाम पढ़ूँगा बच्चों के जिन्होंने आंसर दिए। जल्दी से टाइम स्टैम्प बता दो क्या है, जल्दी से, और आंसर लिख दो खटाक से।
ठीक है, आई होप कर लिया हो। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, select the longest chain. Longest chain चुन लो, एक दो तीन चार पाँच छः। सबसे पहला काम है लॉन्गेस्ट चेन, तो लॉन्गेस्ट चेन चुन ली भाई, ये रही लॉन्गेस्ट चेन चुन ली। ओके, अब ये दोनों तो बाहर आ गए, वो एल्काइल ग्रुप है। अब क्या ये दोनों Carbon एक साथ बाहर हैं, अलग अलग बाहर हैं? तो आप साफ देख सकते हो कि अलग अलग बाहर हैं। अब अगर ये अलग अलग बाहर हैं, ये ब्लर हो रही है क्या वीडियो बीच बीच में यार, एक सेकेंड, हाँ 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 हाँ, ये ब्लर हो रही है, इसका फोकस मैनुअल करना पड़ेगा एक सेकेंड। अच्छा हुआ मैंने देख लिया, अब ठीक है, अब नहीं होगी, है ना। अच्छा हुआ देख लिया भाई मैंने, हाँ तुम्हारे भाई ने देख लिया टाइम पे। चलो पता नहीं बीच में कितनी बार हुई होगी, सॉरी यार उसके लिए। चलो बताओ, एक दो तीन चार। अब आप बताओ मुझे कि ये Carbon कहाँ कहाँ पे बाहर हैं। तो आंसर है दो Carbon लगातार बाहर हैं या अलग अलग बाहर है? तो आंसर है अलग अलग। लगातार बाहर का मतलब ऐसा होता है तो वो इथाइल होएगा। बार बार बोल रहा हूँ, कंफ्यूज मत होना। ये दो अलग अलग मिथाइल हैं तो नाम क्या हो जाएगा बोलो, one two three four five six. तो ये थ्री फोर पे आ रहे हैं, यहाँ से करूंगा तो भी थ्री फोर पे आएंगे। तो एक मिथाइल थ्री पे बैठा हुआ है, एक मिथाइल फोर पे, तो काम नाम हो गया three four di methyl, three four di methyl. छः Carbon है तो छः Carbon के लिए वी शुड यूज हेक्सेन, तो थ्री फोर डाई मिथाइल हेक्सेन इसका नाम आ जाएगा। डन, ठीक है जी। होमवर्क देते हैं, होमवर्क देते हैं। सी एच थ्री, इसका आंसर मैं आपको Telegram पे दूंगा, पर कर लेना पहले, कुछ समय बाद दूंगा ताकि कुछ बच्चे कर लें पहले, ठीक है जी। C H three, C H two, C H two, C H, C H three, C H two, C H three. यहाँ पे आपको लॉन्गेस्ट चेन ध्यान से देखनी है, हिंट दे देता हूँ, लॉन्गेस्ट चेन टेढ़ी होगी इस बारी, ठीक है। एक और होमवर्क दे देता हूँ, C H three, C H two, दो इथाइल वाले दे देते हैं। अब अगर दो इथाइल बाहर आ जाएंगे तो उसका नाम डाई इथाइल हो जाएगा। देखो हिंट भी मैं साथ साथ दे रहा हूँ, इससे बढ़िया टीचर मिलेगा तुम्हें कोई, हिंट भी साथ साथ दे रहा है, ठीक है। चलो जी, ये दो एग्जाम्पल आपको कर लेने होंगे। डन है, पक्की बात है, बढ़े आगे। चलो जी, अब अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स की बात करते हैं। तो हमारे, मैंने जैसा कि आपको बताया था कि हमारे पास कुल मिला के छः ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हमें टेंथ में पढ़ने हैं। ऐसा नहीं है कि टेंथ में ही, अ, जो छः हाइड्रोकार्बन, छः ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है बस वही छः हैं। नहीं नहीं नहीं, मैंने आपको बताया था शायद बारह तेरह हाइड्रो, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स टोटल हमें पढ़ने होते हैं। चौदह हैं, अगर मैं सबको सब ब्रांचिंग सब डिवीजन सब मिला लूँ तो चौदह फंक्शनल ग्रुप्स हमें इलेवेंथ क्लास में पढ़ने और, और भी होते हैं।
लेकिन फिलहाल अगर बात करें तो हमें सिर्फ छः ही पढ़ने, जिसमें से एक हम लोग पढ़ चुके हैं विच इज हाइड्रोकार्बन। अब हम लोग बाकी के और पढ़ेंगे और उसके बाद हम साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पे चलेंगे। तो अदर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में हमारे पास सेकेंड ऑर्गेनिक कंपाउंड आ रहा है हेलो एल्केन। पाँच पाँच मिनट लगेंगे इनको पढ़ने में, बस अगर आपने ध्यान से सुना तो। हेलो एल्केन्स, हेलो एल्केन्स में क्या होता है, इनके अंदर Carbon के साथ एक्स यानी कि हेलोजन लगा होता है, Carbon के साथ हेलोजन लगा होता है। अब Carbon के साथ हेलोजन, एक्स मतलब हेलोजन, यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि एक्स का मतलब हेलोजन है, और हेलोजन कौन-कौन होते हैं अगर आपको नहीं पता तो मैं बता दूं। यहाँ पे एक्स हेलोजन होता है जो कि फ्लोरीन हो सकता है, क्लोरीन हो सकता है, ब्रोमीन हो सकता है, आयोडीन हो सकता है। इनको हम हेलोजन बोलते हैं। इनको हम हेलोजन क्यों बोलते हैं, पीरियोडिक क्लासिफिकेशन में हम लोग पढ़ेंगे या नहीं भी पढ़ पाएंगे तो छोड़ दो, ये सॉल्ट्स फॉर्म करते हैं वगैरह वगैरह, इसलिए इनका नाम हेलोजन पड़ गया, बट छोड़ दो। अगर Carbon के साथ हेलोजन लगाओ तो अगर हमारे एल्केन में यानी कि हमारे Carbon के साथ अगर हेलोजन लगा हो तो उसे हम लोग बोल देते हैं हेलो एल्केन। तो Carbon के साथ हेलोजन लगाओ तो उसे हेलो एल्केन बोल देते हैं। एग्जाम्पल अभी दे रहा हूँ, लेकिन अगर इनका नामकरण करना हो तो हेलो एल्केन्स में नामकरण में क्या होता है, आपको नाम के आगे प्रीफिक्स लगाना होता है, आपको एक प्रीफिक्स लगाना होता है, प्रीफिक्स, और प्रीफिक्स लगाना होता है हेलो। हेलो का मतलब क्या है, अगर क्लोरीन है तो आपको लगाना होगा क्लोरो, ब्रोमीन है तो आपको लगाना होगा ब्रोमो, आयोडीन है तो आपको लगाना होगा आयोडो, और फ्लोरीन है तो आपको लगाना होगा फ्लोरो। ये आपको ये बात ध्यान रखनी है कि ये आपको सफिक्स नहीं प्रीफिक्स यानी कि नाम के आगे लगाना है। अभी हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे तो आप समझ जाओगे, ध्यान रखना। अभी हम सबके पांचों को पहले एक साथ पढ़ लेते हैं, फिर सबके क्वेश्चंस एक साथ करेंगे। पहले सबको एक साथ पढ़ लेते हैं, ये ज़रूरी है, ठीक है जी। इसके बाद सेकेंड हमारे पास आता है अल्कोहल्स। अब अल्कोहल्स एक्सपेक्टेशन वर्सेस रियलिटी वाली मैंने वीडियो बनाई थी एक बारी, आप science and fun पे जाके देखना, दारू पार्टी वाली। और मिलिंद गाबा जी जिनके ऊपर मैंने वीडियो बनाई थी, उन्होंने इसको अपने इंस्टाग्राम पे शेयर भी किया था यूट्यूब से लेके। वहाँ मैंने बताया था कि हम अल्कोहल वर्ड सुनते ही क्या समझते हैं, और एक्चुअली अल्कोहल का मतलब यहाँ पे हमारे केमिस्ट्री में बहुत अलग होता है। केमिस्ट्री में अल्कोहल का मतलब होता है, केमिस्ट्री में अल्कोहल का मतलब होता है कि Carbon के साथ OH लगा हुआ होना चाहिए। केमिस्ट्री में अल्कोहल का मतलब बाकी कुछ भी लगाओ यार, बट Carbon के साथ OH यानी हाइड्रोक्सी ग्रुप लगा होना चाहिए। अगर Carbon के साथ OH ग्रुप लगा हुआ है तो वो हमारे लिए क्या कहलाया जाता है, अल्कोहल। अगर Carbon के साथ OH ग्रुप लगा हुआ है तो उसे हम लोग बोल देते हैं अल्कोहल। अब इसमें जो नामकरण होता है उस नामकरण में हमें सफिक्स यूज करना होता है।
और सफिक्स में यूज करते हैं ऑल, सफिक्स में यूज करते हैं ऑल, ठीक है। इसके सफिक्स में यूज करेंगे ऑल। जैसे अभी मैं पता पढ़ाऊंगा आपको, मान लो चार Carbon है तो चार Carbon और सिंगल बॉन्ड है तो ब्यूटेन, तो नाम के पीछे लग जाएगा ऑल, तो नाम हो जाएगा ब्यूटेनॉल। पढ़ाएंगे आपको, इनमें नाम के आगे लगाना है, लेकिन यहाँ पे सफिक्स है जो नाम के पीछे आएगा, ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है जी। इसके बाद तीसरा हमारे पास आता है एल्डिहाइड। अब एल्डिहाइड जो है उसमें क्या होता है, फंक्शनल ग्रुप Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ एच लगा होता है, Carbon के साथ ही डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ एच लगा होता है। इसको हम लोग ऐसे भी दिखाते हैं सी एच ओ, इसको हम ऐसे भी दिखाते हैं सी एच ओ। तो Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसी के साथ एच लगाओ, जिसको सी एच ओ भी बोलते हैं। चो मत बोल देना इसको, सी अलग है, एच अलग है, ओ अलग है, तो इसको सी एच ओ बोलते हैं। यह है एल्डिहाइड। इसमें जो हमें नाम के पीछे लगाना होता है सफिक्स, वो लगाना होता है अल। अब बहुत कंफ्यूजन होती है भाई बच्चों को, इसमें ऑल है ओ एल, इसमें अल है ए एल। अभी हम क्वेश्चन करेंगे तो आप समझ जाओगे। इसके बाद हमारे पास आता है कीटोन। अब कीटोन क्या होता है भाई, कीटोन को थोड़ा ध्यान से सुनना है। कीटोन में जो फंक्शनल ग्रुप होता है वो क्या होता है, Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ, Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और आसपास एक एक Carbon और होनी चाहिए। इसमें क्या था, Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और एक तरफ एच होना चाहिए, बाकी कुछ भी हो, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पे क्या है, Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और आसपास कम से कम एक एक Carbon और होनी चाहिए। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं और उसको ऐसे सी सी ओ सी ऐसे भी लिख सकते हैं। तो Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ होना चाहिए और उसके साथ आसपास और Carbon भी होने चाहिए। तो आप इतनी अकल तो लगा सकते हो कि अगर मुझे कीटोन बनाने हैं तो कम से कम तीन Carbon तो चाहिए ही चाहिए, एक Carbon या दो Carbon से कीटोन नहीं बन सकता। अभी तक जितने भी कंपाउंड पड़े वो दो Carbon से बन जाते हैं। और ये मतलब अभी मतलब हेलो एल्केन हो, एल्कोहल हो, अभी तक दो ही पड़े, और एल्डिहाइड हो सॉरी तीन, ये एक Carbon हो, दो हो, तीन हो, कितने से भी बन जाएंगे, कोई इनकी रिक्वायरमेंट नहीं है, शर्त नहीं है। लेकिन कीटोन को क्या कहना है, Carbon के साथ डबल बॉन्ड और आसपास और एक एक Carbon होना चाहिए, जिसका मतलब है कम से कम तीन Carbon तो चाहिए ही चाहिए आपको होंगे, ठीक है। अब इनके लिए ना, अभी मैं ना जब इनके आपको एग्जाम्पल्स कराऊंगा ना, क्वेश्चन कराऊंगा, आप कहोगे अरे ये तो बड़ा आसान है। तो कीटोन के लिए आपको नामकरण में पीछे आपको फिर से सफिक्स लगाना है और सफिक्स लगाना है ऑन। इसकी स्पेलिंग वन वाली है ओ एन ई, बट आपको इसे बोलना ऑन होगा, ठीक है। और हमारे पास आ, अच्छा ये तीसरा है, वो मैनू मिले या नहीं मैं, मिले या नहीं मैं, मैनू मिले या नहीं मैं, यहाँ चार आ जाएगा बच्चों और यहाँ पांच आ जाएगा। और इसके बाद हमारे पास आखिरी फंक्शनल ग्रुप आ जाएगा, फिर आग लगाएंगे बच्चों, और वह है कार्बोक्सिलिक एसिड।
कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है जी। बाकी अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में अभी हमें कुछ प्रॉपर्टीज भी पढ़नी है और उन प्रॉपर्टीज के साथ साथ कुछ experiments भी होंगे जो हम One Shot में नहीं डालेंगे। इसको हम आ, कह सकते हो टेन मिनट्स के जो कंसेप्ट लेक्चर्स हैं या तो उसमें डाल देंगे जहाँ पे experiments आएंगे। Experiments की मदद से आपको टेन मिनट के कंसेप्ट लेक्चर्स में समझाएंगे या ऐसा कुछ समझाएंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा वो। लेकिन अभी हम बात करें कार्बोक्सिलिक एसिड की, तो कार्बोक्सिलिक एसिड क्या है जिसमें हमारे पास जो फंक्शनल ग्रुप रहेगा, I hope आपको याद हो, हमने आपको बताया कि यहाँ पे आपको कंसेप्ट्स अंडर टेन मिनट मिलेंगे और उसमें मैं आपको यहाँ पे इस चैप्टर के कुछ कंसेप्ट्स को experiment से समझाऊंगा, बड़ा ही मज़ा आने वाला है मुझे। One Shot को One Shot रखते हैं, इसमें experiments नहीं डालते, लेकिन कंसेप्ट्स अंडर टेन मिनट या फिर आ, जो शॉर्ट वीडियोस हैं एक मिनट की, उसके अंदर experiments करके उनको सेपरेट रखते हैं। तो कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर बात की जाए तो इसमें Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ होता है, इसमें Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ होता है और उसी के साथ OH होता है। अब आप कंफ्यूज मत होना, इसमें सिर्फ OH है, उसमें Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ है और H है, इसमें Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ है और आसपास Carbon है, बहुत अलग है सब। इसमें Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ है और उसके साथ OH भी है। इसको हम लोग सी ओ ओ एच ऐसे भी बोल सकते हैं। अब आप इसको बोलने की कोशिश मत करना, बट इसको हम सी ओ ओ एच ऐसे भी बोल सकते हैं। अब अगर बात की जाए तो इसमें जो सफिक्स लगता है उसमें बड़ा एक इंटरेस्टिंग काम है। इसमें जो सफिक्स लगता है वो लगता है ओइक एसिड। इसमें जो सफिक्स लगता है वो लगता है ओइक एसिड और स्पेस आता है। अभी तक हमने कहीं पे भी ऑर्गेनिक के नेमिंग में स्पेस देने से मना किया था, लेकिन यहाँ पे एसिड और ओइक के बीच में आपको स्पेस देना होगा, ध्यान रहे, ठीक है जी। तो ये हमारे छह फंक्शनल ग्रुप होते हैं। अब मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये रहेगी कि आप वीडियो को पॉज करें और ये छः के छः फंक्शनल ग्रुप्स को कहीं पे लिखें और पढ़ें और समझें कि नाम के पीछे क्या क्या आना है, क्योंकि अब मैं इनके ऊपर मिले जुले क्वेश्चंस आपको करवा रहा हूँ और जब मैं इनके ऊपर मिले जुले क्वेश्चंस आपको कराऊंगा तो फिर आपको वो क्वेश्चंस तभी समझ में आएंगे जब आपको पता हो कि यार ये कंपाउंड कौन सा है, इसके नामकरण कैसे करना है एंड ऑल एंड ऑल, ठीक है जी। चलो आओ, सबसे पहला C H three C H two C H two C H two C L. अब आप ये तो समझ रहे हो ना कि जो हमारे पास एल्केन हुआ करते थे उसमें से एक एच कम हो जाएगा, उसके बदले में सी एल लग जाएगा या हेलोजन लग जाएगा ना, उसके हिसाब से, ठीक है। अब जैसे कि एक दो तीन चार, अगर यहाँ पे सी एल ना लगा होता तो एक दो तीन चार, तो इसका नाम हो जाता ब्यूटेन। लेकिन अब सी एल लगा हुआ है जो कि एक हेलो एल्केन है, और हेलो एल्केन में हमें नाम के आगे लगाना है हेलो, क्लोरीन है तो क्लोरो, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, इसका नाम हो जाएगा क्लोरो क्योंकि क्लोरीन लगा हुआ है और चार Carbon है तो ब्यूटेन, तो इसका नाम हो जाएगा क्लोरोब्यूटेन, इसका नाम हो जाएगा क्लोरोब्यूटेन। ऐसे ही मानो लगा हुआ है C H three C H two C H two O H. अब ओ एच का मतलब एल्कोहल है, कितने Carbon है इसके अंदर? तीन। तीन Carbon का मतलब वैसे तो प्रॉप होता है और सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो वैसे तो इसका नाम प्रोपेन होना चाहिए था, लेकिन जब ओ एच लगता है यानी कि जब एल्कोहल होता है तो नाम के पीछे आपको ऑल लगाना है। अब प्रॉब्लम क्या है कि भाई अगर मैं ऐसे लिखूंगा प्रोपेन और फिर पीछे ऑल लगाऊंगा तो इसकी प्रोनाउंसिएशन बिगड़ जाएगी और इसका नाम ऐसे प्रोनाउंस होगा प्रोपेनियोल, तो फिर वो थोड़ा सा अजीब सा लगता है। तो हमारी केमिस्ट्री ने डिसाइड किया कि जब भी आप एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल के नाम कर रहे होगे तो पीछे से ई हटा देना। जैसे प्रोपेन की स्पेलिंग में ई आता है ना, उसमें से ई को हटा देना और नामकरण हो जाएगा इसका प्रोपेनॉल, प्रोपेनॉल, ठीक है जी। ऐसे मान लो C H three C H two C double bond O C H three. अब मान लो ये है। अब पहली बात तो ये कीटोन है, कैसे पता लगा ये कीटोन है? Because carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ है और इधर इधर एक एक Carbon हमें मिल रहा है, तो ये कीटोन है, एल्डिहाइड नहीं है। एल्डिहाइड में Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और उसके इधर और इधर एच होना चाहिए, जो कि यहाँ नहीं है। और ये कार्बोक्सिलिक भी नहीं है, Carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ और इधर उधर ओ एच होना चाहिए। तो ये एल्डिहाइड और कार्बोक्सिलिक नहीं है, ये कीटोन है। कीटोन कैसे है? Because carbon के साथ डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है और इधर इधर एक एक Carbon और है, ठीक है। तो चार Carbon हो गए, चार Carbon का मतलब हो गया ब्यूट, सब में सिंगल बॉन्ड है एन, और मैंने आपको बताया ई को हटाना है। अब Carbon के साथ जो डबल बॉन्ड ओ लगा हुआ है इसको कीटोन बोलते हैं। कीटोन के लिए मैंने आपको बताया नाम के पीछे आपको ऑन लगाना है। क्या लगाना है? On, O N E, on लगाना है। तो नाम इसका हो गया ब्यूटेनॉन, नाम इसका हो गया ब्यूटेनॉन, समझ गए, नाम हो गया इसका ब्यूटेनॉन। ऐसे करके अगर मैं थोड़े से और एग्जांपल कराऊं, C H three C H two C H two C H two C O O H, जैसे ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, है ना, तो इसमें एक दो तीन चार पाँच Carbon है, पाँच का मतलब पेंट है, सब में सिंगल बॉन्ड है एन। अब कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए पीछे लगाना है ओइक एसिड, तो नाम आ जाएगा पेंटेनोइक एसिड, नाम आ जाएगा पेंटेनोइक एसिड। एक एल्डिहाइड का कर लें, सी डबल बॉन्ड ओ, इधर लगा हो उधर लगा हो उससे क्या फर्क पड़ता है। अच्छा थोड़ा इसको थोड़ा अलग तरीके से दिखाता हूँ। मान लो यहाँ पे सी थ्री एच सेवन लगा हुआ है, बात एक ही है, इसको मैं C H two C H two C H three लिख दूँ, ऐसे लिख दूँ। हमें टोटल नंबर ऑफ Carbon देखने हैं। अब यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ Carbon कितने हैं? तीन और एक चार है, चार है तो मुझे बस ब्यूटेन लिखना है और नाम के पीछे हमें एल्डिहाइड है तो अल लगाना है, तो नाम ब्यूटेनल हो गया, नाम ब्यूटेनल हो गया, डन है।
डन डन आ डन डन, कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है जी। तो इसके बाद हमारे पास आएंगे साइक्लिक हाइड्रोकार्बन, लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है कि पहले छः के छः इसके ऊपर हम बहुत सारे क्वेश्चन करने वाले हैं। अरे पता ना भूल गया, संडे को, कमिंग संडे को हम लोग carbon and its compound के ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आ रहे हैं। संडे को ही carbon and its compound के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आ रहे हैं हम लोग, तो वहां पे इसके मैं काफी क्वेश्चंस लाऊंगा, वहां पे हम इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। अभी इसको One Shot के हिसाब से इतने क्वेश्चन मेरे हिसाब से बहुत हैं। आगे चलते हैं साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स पे, डन है, ठीक है, ठीक है भाई। तो आ, इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि हम लोग Telegram पे हमने असाइनमेंट भी डाल, इसका पीपीटी तो जाएगा ही जाएगा, साथ ही साथ Carbon कंपाउंड का एक असाइनमेंट भी जाएगा। तो नीचे Telegram हो सकता है शायद असाइनमेंट का ही लिंक दे दिया हो नीचे या Telegram का, वो आप लोग देख लेना यार, वो टीम देख लेती है। लेकिन असाइनमेंट भी है और पीपीटी भी है। तो क्योंकि ये One Shot है तो जैसे आपका One Shot हो जाएगा, जैसे आप इसको रिवाइज कर लोगे पूरे चैप्टर को, मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप एक बार उसके असाइनमेंट को भी गो थ्रू करें, उसको करें, और उसका सॉल्यूशन भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा with the passage of time. तो आप उस सॉल्यूशन से अपने आंसर्स भी मैच कर सकते हैं और उसी असाइनमेंट के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी हम लोग यहाँ पे करवा देंगे, तो ये भी आप लोग थोड़ा ध्यान में रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स की। शायद नाम से पता लग रहा हो, ऐसे हाइड्रोकार्बन जो कि साइकिल की फॉर्म में बैठे होते हैं, जो साइक्लिक स्ट्रक्चर बना के बैठे होते हैं, उन्हें हम लोग साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। तो साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स में कुछ भी नहीं होता है, बस एक छोटा सा पॉइंट ध्यान रखना होता है और वो होता है यूज साइक्लो एज प्रीफिक्स। आपको प्रीफिक्स में जो भी नामकरण आप कर रहे थे वैसे ही करना है, बस नाम के आगे साइक्लो आ जाएगा। आओ जरा समझें, जैसे कि C H two, C H two, C H two, C H two. अब जैसे कि ये हमारे पास एक कंपाउंड हो गया, ये साइक्लिक हाइड्रोकार्बन है। कैसे? क्योंकि ये साइकिल की फॉर्म में, इसकी कोई शुरुआत और अंत नहीं है, तो इनको हम साइक्लिक हाइड्रोकार्बन कहते हैं। अब इसके नाम के आगे हमारे पास पहली बात तो आ जाएगा साइक्लो। वैसे अगर ये मान लो एक ही लाइन में होता तो इसमें चार कार्बन थे तो नाम हो गया इसका ब्यूटेन, लेकिन क्योंकि ये साइकिल की फॉर्म में तो नाम हो जाएगा साइक्लोब्यूटेन, नाम हो जाएगा साइक्लोब्यूटेन। ऐसे अगर मैं आपको बोलूं कि भाई C H two, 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 अब जैसे कि ये पांच कार्बन है, अब पांच कार्बन साइकिल की फॉर्म में बैठे हैं तो नाम क्या हो जाएगा साइक्लो, पांच कार्बन है तो पेंट, सब में सिंगल बॉन्ड है तो एन, तो नाम हो जाएगा साइक्लोपेंटेन। अब मान लो कहीं पे डबल बॉन्ड आ गया तो डबल बॉन्ड आ गया, डबल बॉन्ड से क्या डरना भाई, अब जैसे कि यहाँ पे आ गया मान लो ये, और यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाता है, तो पाँच Carbon है साइक्लो, साइक्लो पाँच Carbon है तो पेंट, अब डबल बॉन्ड भी है तो ईन, तो नाम हो जाएगा साइक्लोपेंटीन। साइकिल की फॉर्म में अगर कोई हाइड्रोकार्बन है तो बस नाम के आगे साइक्लो आना है, बाकी सब ठीक है। अच्छा, और ध्यान दें जो जनरल फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़े थे वो साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स में वैलिड नहीं होते हैं। जनरल फॉर्मूला सिर्फ लीनियर हाइड्रोकार्बन्स में वैलिड है, साइक्लिक हाइड्रोकार्बन में ये वैलिड नहीं है, ध्यान रखिएगा, ठीक है जी। एक दो क्वेश्चंस मैं इसके ऊपर आपको एक स्लाइड और लेके इसके ऊपर एक दो और एग्जांपल करा देता हूँ, ऑल दो आप बेसिक तो समझ ही गए, ठीक है ना। जैसे कि अगर मैं यहाँ पे आपको चौथा और एग्जांपल कराऊं, जैसे कि C H two, C H two, C H two, C triple bond C, C H two, मान लो ऐसा है, ठीक है ना। अब यहाँ पे हमारे पास छह Carbon है, आप देख सकते हो। अब छह Carbon का मतलब क्या होता है, हेक्स। छह Carbon का मतलब क्या होता है, हेक्स, और ये साइकिल की फॉर्म में है, तो यहाँ पे नाम आ गया पहली बात तो साइक्लो, छह Carbon है तो हेक्स। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एक ट्रिपल बॉन्ड भी है, तो ट्रिपल बॉन्ड को हम आइन बोलते हैं, तो ये हो जाएगा साइक्लोहेक्साइन, ये हो जाएगा साइक्लोहेक्साइन। तो इस प्रकार से चीजें जो है वो चलेंगी, सिंपल है। चलिए अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस यहाँ पे हम लोग बात करेंगे, जिसको हम लोग बेंजीन बोलते हैं। बेंजीन एक साइक्लिक कंपाउंड है जो कि एग्जाम में काफी पूछा जाता है, जिसका फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स, काफी पूछते हैं ये। इसकी ये अलग है, ये बाकियों से अलग है। ये एक्चुअली केमिकली कैसे अलग है ये तो आप सीख पाओगे अगले चैप्टर में, इस चैप्टर में आप नहीं सीख पाओगे कि ये अगले चैप्टर मतलब अगले एक्चुअली क्लास में, सॉरी अगले चैप्टर में भी नहीं, अगली क्लास में मतलब कि इलेवेंथ में, कि बेंजीन क्यों इतना इंपॉर्टेंट कंपाउंड है, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इन शॉर्ट ऐसा समझाऊं तो आधी ऑर्गेनिक बेंजीन के ऊपर टिकी हुई है, ये बहुत बड़ी बात बोल दी मैंने। लेकिन बेंजीन होता क्या है? बेंजीन में पहली बात तो छह Carbon होते हैं, और इंटरेस्टिंग बात यह है कि एक सिंगल बॉन्ड होता है, फिर एक डबल होता है, एक सिंगल होता है, फिर एक डबल होता है, एक सिंगल होता है, फिर एक डबल होता है, है ना। अब देखो अगर आप ध्यान से तो हर एक Carbon के तीन तीन बॉन्ड पूरे हो गए हैं, तो Carbon तो चार बॉन्ड बनाता है, तो एक एक उसके साथ एच जाके लग जाता है, एक एक उसके साथ एच जाके लग जाता है, तो इसको हम लोग बेंजीन, ये एक स्पेशल ऑर्गेनिक, ये एक स्पेशल साइक्लिक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसको बेंजीन बोलते हैं, और इसमें छह Carbon लगे होते हैं, और छह Carbon में एक सिंगल फिर एक डबल, फिर एक सिंगल फिर एक डबल, एक छोड़ के एक डबल बॉन्ड जो है वो लगा यहाँ पे रहता है। बेसिक बेसिक बात है, डन है, ओके ओके। इसके लुईस डॉट स्ट्रक्चर वगैरह भी बनाते हैं हम लोग, बनाएँगे भी, अभी हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो अब हम बात करते हैं आइसोमर्स की। अब आइसोमर्स क्या होता है? आइसोमर्स एक छोटा सा कंपाउंड यहाँ पे और एक टॉपिक और बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक। आइसोमर होता क्या है? Compounds having same chemical formula but different structure और नेम, बट डिफरेंट स्ट्रक्चर और नेम। ऐसे हाइड्रोकार्बन्स या ऐसे कोई भी और, जरूरी नहीं हाइड्रोकार्बन, कोई भी और कंपाउंड्स जिनका केमिकल फॉर्मूला आपको सेम मिलेगा लेकिन उनका स्ट्रक्चर और नाम अलग-अलग मिलेगा। ये कैसे हो सकता है? जैसे कि आओ समझें, जैसे कि सी फोर एच टेन है। अब सी फोर एच टेन, अ, देखते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले तो ब्यूटेन आता है, है ना? ब्यूटेन आता है कि नहीं आता? तो इसका एक कंपाउंड मैं C H three, C H two, C H two, C H three ऐसे बना सकता हूँ। तो एक तो होगा हमारे पास ये ब्यूटेन, जिसको हम लोग अभी तक ब्यूटेन ही बोलते आए, कोई दिक्कत थोड़ी ना है। लेकिन अगर मैं इसी को ऐसे बनाऊं कि मैं तीन कार्बन एक लाइन में बना दूं और एक नीचे बना दूं ब्रांच में, तो अगर आप इसका फॉर्मूला चेक करोगे तो इसका फॉर्मूला भी सी फोर एच टेन ही आएगा। आप चेक कर लो, इसका फॉर्मूला भी आपके पास सी फोर एच टेन ही आएगा, लेकिन ये ब्यूटेन नहीं है। अगर इसका नामकरण अब आपको करना आ गया हो ब्रांच का, तो ये टू मिथाइल, टू पे आप देख सकते हो मिथाइल और तीन कार्बन है तो प्रोपेन है, यानी दोनों का केमिकल फॉर्मूला सेम है। आप चेक कर लें C four H ten, C four H ten, लेकिन दोनों का स्ट्रक्चर और स्ट्रक्चर अलग होने के बाद दोनों का नाम भी जो है वो अलग हो गया है। तो ये हो गए आइसोमर्स। आइसोमर्स कौन होते हैं? ऐसे कंपाउंड जिनका फॉर्मूला सेम रहता है बट उनका नाम, स्ट्रक्चर ये सब अलग हो जाता है, इन्हें हम लोग आइसोमर्स कहते हैं, ठीक है ना। बहुत सिंपल सी बात है। ऐसे हमारे पास पेंटेन, हेक्सेन, लेकिन अगर आप नोटिस करें तो मीथेन यानी एक कार्बन, दो कार्बन और तीन कार्बन के आइसोमर नहीं बन सकते हैं, उनके आप आइसोमर नहीं बना सकते हो। पहले एक कार्बन के, दो कार्बन के, तीन, आप तीन कार्बन के आइसोमर कैसे बनाओगे? मान लो यहाँ पे तीन कार्बन है, कैसे आइसोमर बना दोगे आप? और क्या ही बना दोगे इसके अलावा, कुछ बन ही नहीं सकता। तो आइसोमर्स की जो शुरुआत है, जिन आइसोमर्स को हम पढ़ रहे हैं जिनमें फॉर्मूला सेम, स्ट्रक्चर अलग, उनकी शुरुआत ही ब्यूटेन से होती है। इसके अलावा आगे जाओ तो बनेंगे, लेकिन इसके नीचे आप लोगों के आइसोमर्स नहीं फॉर्म कर सकते हो, ठीक है जी। तो आइसोमर्स कौन? जिनका केमिकल फॉर्मूला सेम है लेकिन जो उनका, अ, स्ट्रक्चर नाम है वो अलग-अलग है। ऐसे मैं रफली यहाँ पे बना देता हूँ सी फाइव एच ट्वेल्व यानी कि पेंटेन के, तो पहला तो बन जाएगा एक दो तीन चार पाँच, जिसको आप पेंटेन बोलोगे। दूसरा बनेगा एक दो तीन चार, जिसमें आप एक कार्बन यहाँ लगा दोगे, बोलो बच्चों। और तीसरा बनेगा एक दो तीन चार और पाँच, इनके आप नामकरण वगैरह कर लेना, लेकिन तीन आइसोमर बन जाएंगे। एक ये आइसोमर बन जाएगा, एक ये आइसोमर बन जाएगा जिसके नामकरण आप तो करना आ गए होंगे, और एक ये, तो ये तीन आइसोमर बन जाएंगे। तीनों के नाम लिख सकते हो आप, ये है पेंटेन, ये है टू मिथाइल ब्यूटेन और ये टू टू डाईमिथाइल प्रोपेन।
तो इस तरीके से इनके नामकरण भी हो जाएंगे, ये अलग भी हैं, लेकिन इन सब का फॉर्मूला आप चेक करोगे जब पूरा बनाओगे तो सी फाइव एच ट्वेल्व ही आएगा। डन है। तो ये हो गए आइसोमर्स। ऐसे ही आप किसी के भी आइसोमर्स बना सकते हो, बट अभी हमने फिलहाल इन तीन के बना लिए हैं। डन है, ठीक है। अब हम बात करते हैं एक और छोटे से टॉपिक के बारे में, विच इज होमोलोगस सीरीज। अब ये होमोलोगस सीरीज क्या होता है, आओ जरा समझते हैं। Series of carbon compounds, series of carbon compounds having difference of one carbon, having difference of one carbon and two hydrogen atoms in consecutive members, in consecutive members. अगर कॉन्सेक्यूटिव यानी लगातार मेंबर्स में आने वाले कंपाउंड्स में एक Carbon और दो हाइड्रोजन का डिफरेंस होता है तो उसे होमोलोगस सीरीज कह देते हैं। बहुत बेसिक सा टॉपिक, आओ समझाता हूं। मान लो हमारे पास सी एच फोर आया, फिर सी टू एच सिक्स आया, फिर सी थ्री एच एट आया, ये सब मैं एल्केन बना रहा हूँ। सी थ्री एच एट आया, सी फोर एच टेन आया। तो क्या ये होमोलोगस सीरीज है? कैसे? हर एक मेंबर में आप देख सकते हो एक Carbon और दो हाइड्रोजन का फर्क है, फिर एक Carbon और दो हाइड्रोजन का फर्क है, फिर एक Carbon और दो हाइड्रोजन का फर्क है। तो ये एक होमोलोगस सीरीज हो गई। ऐसे में होमोलोगस सीरीज किसी की भी, मान लो अल्कोहल की बनाता हूँ तो सी एच थ्री के साथ ओ एच लगा हुआ है, फिर सी टू एच फाइव के साथ ओ एच लगा हुआ है, फिर सी थ्री एच सेवन के साथ ओ एच लगा हुआ है, सी फोर एच नाइन के साथ ओ एच लगा हुआ है। तो ये अल्कोहल है। अब आप देख सकते हो सब में एक Carbon और दो हाइड्रोजन का फर्क है, तो ये होमोलोगस सीरीज है। ऐसी सीरीज जिनमें हर एक कॉन्सेक्यूटिव मेंबर में एक Carbon और दो हाइड्रोजन का फर्क होता है, उन्हें होमोलोगस सीरीज बोलते हैं। अब कमाल की बात यह है कि जो होमोलोगस सीरीज होती है उनमें हर एक मेंबर के कुछ बात पे अगर हम ध्यान दें तो सेम केमिकल प्रॉपर्टीज रहती हैं, क्योंकि इनमें फंक्शनल ग्रुप वगैरह सेम है, तो सेम केमिकल प्रॉपर्टीज रहती हैं इनकी, इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज आपको सेम मिलेंगी, लेकिन इनमें डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज रहती हैं। Different physical properties, physical properties अलग क्यों होती हैं? फिजिकल प्रॉपर्टीज डिपेंड करती हैं साइज पे, मास पे। अब ऑब्वियस बात है जितने जितने Carbon बढ़ते चले जाएंगे, हाइड्रोजन बढ़ेंगे, साइज और मास तो चेंज होगा, तो इनकी physical properties, melting point, boiling point change होगा। लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी, मान लो कोई एसिड से रिएक्ट हो रहा है और कुछ बना रहा है तो सब वही करेंगे, केमिकल प्रॉपर्टी लगभग लगभग सेम जो है वो रहेगी, ये बात ध्यान रखना है। सबका जनरल फॉर्मूला सेम होगा बिकॉज सब सेम प्रजाति के ही हैं, सब में फंक्शनल ग्रुप सेम होगा, बट हाँ सी एच टू का फर्क होगा, वो तो आपको बता ही दिया मैंने, ठीक है। तो होमोलोगस सीरीज एक ऐसे, इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आएंगे?
मैं बताता हूँ, ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपको ना, तीन चार मेंबर दे देंगे और बोलेंगे बताओ ये होमोलोगस सीरीज के मेंबर हैं कि नहीं है, तो आपको पता लगाना होगा उनको देख के। कैसे, मान लो मैंने बोला C three H eight C four H ten C five H eight, क्या ये होमोलोगस सीरीज के मेंबर हैं? आंसर है नहीं है। क्यों? क्योंकि भाई ये इसमें और इसमें एक Carbon और दो हाइड्रोजन का फर्क है, लेकिन इसमें एक Carbon का तो फर्क है लेकिन हाइड्रोजन का फर्क नहीं है, बल्कि दो कम है, तो ये तीनों आपस में होमोलोगस सीरीज के मेंबर नहीं है। तो ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे, ऐसा कुछ ये आपको बोल देंगे ये हमने एक मेंबर दे दिया होमोलोगस का, इसका नेक्स्ट होमोलोगस का मेंबर बताओ, तो एक Carbon ऐड कर देना और दो हाइड्रोजन, वो हम क्वेश्चन कराएंगे ना आपको यार, डन है, ठीक है। तो ये हो गया होमोलोगस सीरीज। जैसे कि अब मैं आपको यहीं पे, चलो अब जगह मिल गई तो एक क्वेश्चन पूछते हैं आपसे कि, अ, give formula of next member of respective homologous series. तो जैसे कि पहला आया C five H eleven C L, तो इसका नेक्स्ट मेंबर लिखना है। दूसरा आया सी टू एच सिक्स, तीसरा आया मान लो C three H seven C O O H. अब आपको इन सबके अलग-अलग नेक्स्ट होमोलोगस मेंबर्स के नाम लिखने हैं। तो इसके नेक्स्ट मेंबर कुछ नहीं करना, एक Carbon ऐड करना और दो हाइड्रोजन, एक Carbon ऐड कर देना और दो हाइड्रोजन ऐड कर देने। क्या दिक्कत हो गई यार, एक Carbon ऐड कर देना और दो हाइड्रोजन ऐड कर देने, क्या दिक्कत हो गई, एक Carbon ऐड कर देना और दो हाइड्रोजन ऐड कर देने, बाकी सब सेम रहेगा। तो ये सारे इनके नेक्स्ट होमोलोगस सीरीज के मेंबर्स हो जाएंगे। डन है, ओके। चलिए आगे बात करते हैं। अब हम बात करेंगे chemical properties of organic compounds की। अच्छा, इस चैप्टर में हमें केमिकल प्रॉपर्टीज में कुछ प्रॉपर्टीज पढ़नी है जिनको अभी हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं, लेकिन मेरी बात को बहुत ही ज़्यादा ध्यान से सुनिएगा। अ, जो प्रॉपर्टीज ऑफ इथेनॉल और इथेनोइक एसिड आने वाली हैं, इथेनॉल मतलब C two H five O H और इथेनोइक एसिड मतलब C two H five, uh, sorry, C H three C O H, है ना। इथेनॉल मतलब दो Carbon का alcohol which is C H three C H two के साथ ओ एच लगाओ अल्कोहल, जिसको हम C two H five O H भी कह देते हैं। और इथेनोइक एसिड मतलब दो Carbon का कार्बोक्सिलिक एसिड सी एच थ्री के साथ सी ओ ओ एच लगाओ, इसको हम ऐसे भी लिख देंगे या फिर हम C H three C O H ऐसे लिख देंगे। अब इनकी हम लोगों को कौन सी प्रॉपर्टीज पढ़नी है, केमिकल प्रॉपर्टीज, और उसमें हमें काफ़ी सारी कुछ experiments भी देखने हैं। तो ये वाला जो टॉपिक है ये मैं दो वीडियोस के अंदर लाऊंगा। पहली वीडियो होगी, दोनों वीडियो कौन सी वीडियो होंगी, कंसेप्ट्स अंडर 10 मिनट्स वाली, ठीक है जी। तो कंसेप्ट जैसा कि मैंने आपको बताया था, कंसेप्ट अंडर टेन मिनट्स वाली आपके पास वीडियो आएंगे इस चैनल पे। तो जैसे ये चैप्टर अपलोड हो जाएगा और आप में से ज़्यादातर बच्चे इस लेक्चर को देख लेंगे, उसके बाद इसी पेज पे, इसी चैनल पे आपको दो वीडियोस मिलेंगे। कंसेप्ट अंडर टेन मिनट आपको मिलेगी इथेनॉल के लिए और कंसेप्ट अंडर टेन मिनट्स आपको मिलेगी इथेनोइक एसिड के लिए। ये दो वीडियोस पे आपको हम इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज दस दस मिनट में विद experiments बढ़िया तरीके से दिखा देंगे, क्योंकि इसके ऊपर एक क्वेश्चन पक्का आता है। तो वो पॉकेट में आपके पास है, जैसा कि मैंने बताया था, डाउनलोड करके रखा जब भी, और बच्चों को कंफ्यूजन भी बहुत होती है, तो जब भी प्रॉब्लम हो वो वीडियो आपने देख ली, तो उसको हम एक सेपरेट वीडियो One Shot में उसको ना डालते हुए कंसेप्ट अंडर टेन मिनट में डालेंगे, वरना वो खो ही जाएंगे कहीं। ठीक है जी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अभी फिलहाल हम लोग chemical properties of organic compounds पढ़ते हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में हमें कौन-कौन सी केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़नी है। सबसे पहली प्रॉपर्टी और सबसे बढ़िया प्रॉपर्टी आ रही है कंबशन। सबसे पहली प्रॉपर्टी और सबसे बढ़िया प्रॉपर्टी आ रही है कंबशन। कंबशन का मतलब होता है आग लगाना, है ना। अब जब भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को हम लोग जलाएंगे तो जलाने से हमें यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स मिलेंगे। वो प्रोडक्ट्स कौन-कौन से होंगे? वो प्रोडक्ट्स होंगे Carbon डाइऑक्साइड, वो प्रोडक्ट होंगे वाटर, वो प्रोडक्ट होगा हीट और वो प्रोडक्ट होगा लाइट। ठीक है, जैसे कि कुछ रिएक्शन समझाता हूँ। मान लो Carbon को जलाया, जलाया मतलब ऑक्सीजन से रिएक्ट कराया तो सी ओ टू निकलेगा और लार्ज अमाउंट ऑफ हीट निकलेगी। ठीक है जी। अब मान लो आपने मीथेन यानी सी एच फोर को जलाया तो ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, तो ऑब्वियस बात है सी ओ टू, साथ में पानी भी निकलेगा। रिएक्शन बैलेंस करना आपका काम है और आपको हीट भी मिलेगी, है ना। ऐसे अगर मैंने सी टू एच फोर को जलाया तो फिर से आपको Carbon डाइऑक्साइड, पानी और आपको हीट मिलेगी, लेकिन ध्यान रखना साथ में आपको लाइट भी मिलेगी, साथ में आपको लाइट भी मिलेगी। अब हाइड्रोकार्बन्स के साथ क्या मजेदार बात है कि हाइड्रोकार्बन्स दो प्रकार की फ्लेम से जलते हैं, कहीं जलते हैं ब्लू कलर की फ्लेम से और कहीं जलते हैं येलो कलर की फ्लेम से। इसके ऊपर हम आपको शॉर्ट वीडियोस डाल के बताएंगे, बट अभी के लिए अगर मैं बताऊं, जितने भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं, जितने भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होते हैं वो बर्न होते हैं, बर्न विद ब्लू फ्लेम। उनको जलाने पे आपको ब्लू कलर की फ्लेम मिलेगी, क्योंकि उनमें Carbon का अमाउंट कम होता है और हाइड्रोजन ज़्यादा होता है, तो वो इजीली बर्न हो जाते हैं और उनमें ब्लू कलर की फ्लेम निकलती है। और ब्लू कलर की फ्लेम में आपको पता होना चाहिए कि हीट बहुत ज़्यादा होती है और लाइट बहुत कम होती है।
वहीं पे अगर मैं बात करूं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स की, तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जो होते हैं वो बर्न होते हैं with yellow flame. Unsaturated hydrocarbon yellow flame से बर्न होते हैं, जिसको हम सूती फ्लेम भी बोलते हैं। वो पहले बात तो येलो होती है और वो कालक छोड़ती है, कालक छोड़ती है, और उसमें आपको लाइट जो है वो ज़्यादा मिलती है एज कंपेयर टू हीट। तो अगर आप किसी भी फ्यूल को लाइट के लिए जला रहे हो, जैसे दिया जला रहे हो, कैंडल जला रहे हो, तो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन वहाँ पे हम जलाएंगे। लेकिन अगर आप किसी भी हाइड्रोकार्बन को हीट के लिए जला रहे हो चूल्हे में, जैसे हम चूल्हे में एलपीजी गैस जलाते हैं, अब एलपीजी में मीथेन और इथेन के मिक्सचर्स होते हैं जो कि ब्लू फ्लेम से जलते हैं और हीट आपको वो ज़्यादा देते हैं एज कंपेयर टू लाइट। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है कि आ, ये क्वेश्चन भी बहुत आता है कि एक हाइड्रोकार्बन है जिसको हमने जलाया तो उसने बर्तन काले कर दिए, येलो कलर की फ्लेम बनाई, इसका मतलब वो कौन है? इसका मतलब वो एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। एक हाइड्रोकार्बन को जलाया, बर्तन काले नहीं हुए, ब्लू कलर की फ्लेम निकली, बहुत ज़्यादा हीट पैदा हुई, तो आप समझ जाओ वो हाइड्रोकार्बन कौन सा है, वो एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। डन है। तो हाइड्रोकार्बन जलने पे हीट, कार्बन डाइऑक्साइड, लाइट वगैरह देते हैं। सेकेंड रिएक्शन की अगर हम लोग बात करें तो एडिशन रिएक्शन। अब एडिशन रिएक्शन ध्यान रखना है कि सिर्फ और सिर्फ ओनली फॉर ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन ही शो कर सकते हैं। ये सिर्फ अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन ही शो कर सकते हैं, saturated hydrocarbon addition reaction show नहीं कर सकते हैं। होती क्या है एडिशन रिएक्शन? इसमें हमारे पास कोई अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है और हम उसके अंदर कुछ ऐड करते हैं। जैसे कि मान लो मैं इसके अंदर हाइड्रोजन ऐड कर रहा हूँ, तो हाइड्रोजन ऐड कैसे होगा? इसके अंदर एक कैटलिस्ट, कैटलिस्ट समझते हो? कैटलिस्ट ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो रिएक्शन की स्पीड को बढ़ाने के लिए डाले जाते हैं। जैसे यहाँ पे हम लोग एक निकल या प्लैटिनम नाम का कैटलिस्ट डाल देंगे, बगैर इसके रिएक्शन या तो होती नहीं है या बहुत ज़्यादा स्लो होती हैं, तो उनको फास्ट करने के लिए हम कैटलिस्ट डाल देते हैं, वो छोड़ो। लेकिन <clears throat> इसमें डबल बॉन्ड है, तो क्या होता है कि एक बॉन्ड टूट जाता है और जहाँ पे दो दो एच लगे हुए थे वहां पे एक एक एच इनके अंदर जाके ऐड हो जाता है और एल्कीन से एल्केन बन गया, है ना। तो एडिशन रिएक्शन हो गया। एडिशन रिएक्शन क्या होता है भाई? जिसमें हम किसी सब्सटेंस में कुछ ऐड करेंगे, कुछ भी निकालेंगे नहीं, सिर्फ ऐड करेंगे। जैसे कि मान लो C H triple bond C H होता, अब अगर आप इसके अंदर मान लो hydrogen in the presence of nickel डाल देते तो एक बॉन्ड टूटता, <coughs> दो रह जाते और एक एक एच जाके ऐड हो जाता। आप चाहो तो इसके अंदर और दोबारा से हाइड्रोजन और निकल डाल के इसका ये वाला हाल कर सकते हो, इसका बॉन्ड तोड़ के एक एक बॉन्ड तोड़ के एक एक एच ऐड कर दो। बट क्या इसके अंदर आप फर्दर एडिशन कर सकते हो? नहीं, इसमें तो पहले से ही सिंगल सिंगल बॉन्ड बना रखे हैं और चीजें जाके ऐड नहीं होंगी, इसीलिए एडिशन रिएक्शन सिर्फ अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के लिए है, सैचुरेटेड के लिए नहीं है। पहली बात। दूसरी बात, अगर आप किसी भी अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट कर रहे हो तो ऐसे रिएक्शंस को हम लोग हाइड्रोजिनेशन रिएक्शंस भी कहते हैं। ऐसे रिएक्शंस को हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन भी कहा जाता है। अब जैसे यहाँ पे देखो, ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है क्योंकि ट्रिपल बॉन्ड है, इसके अंदर आपने एच डाला, ये अभी भी अनसैचुरेटेड है, तो ये हाइड्रोजिनेशन नहीं है। लेकिन यहाँ से यहाँ जाना ये हाइड्रोजिनेशन है, ये हाइड्रोजिनेशन है क्योंकि यहाँ पे आपने एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में कन्वर्ट कर दिया, तो this is known as hydrogenation. तो hydrogenation is a type of reaction in which unsaturated hydrocarbon is converted into saturated hydrocarbon. और इसी रिएक्शन से हम वेजिटेबल ऑयल से, वेजिटेबल ऑयल से, वेजिटेबल ऑयल जो कि एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन होता है, उसके अंदर हाइड्रोजन डाल के उसको वेजिटेबल घी में कन्वर्ट कर देते हैं। ये इसकी एप्लीकेशन है, वेजिटेबल घी में कन्वर्ट कर देते हैं जो कि एक सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन भी है। तो अल्टीमेटली एडिशन रिएक्शन में कुछ ऐड होगा, कुछ भी जाएगा नहीं, तो ऐसे रिएक्शंस को हम लोग एडिशन रिएक्शन कहते हैं। डन है। इसके बाद हमारे पास तीसरी रिएक्शन आती है जो है सब्स्टिट्यूशन, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। वैसे ना और भी रिएक्शन आएँगे इसमें, जैसे ऑक्सीडेशन, वो हमने उसमें पढ़नी है अल्कोहल वगैरह में, है ना। डिहाइड्रेशन वो भी हमें अल्कोहल में ही पढ़नी है, या इसमें ही पढ़ा देंगे, एक ही बात है दोनों, कोई दिक्कत नहीं है, बट वो वैसे अल्कोहल और उसकी रिएक्शंस हैं, ठीक है। चलो, अ, अगर हम कंसेप्ट अंडर टेन मिनट कर रहे हैं तो उसको वहीं रहने देंगे, ठीक है। सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, अब सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन क्या है, इसमें हम एक आएगा और दूसरा जाएगा, बहुत सिंपल है, ध्यान से देखना। जैसे कि सी एच फोर है, अब अगर मैं सी एच फोर के अंदर सी एल टू डाल दूं क्लोरीन, लेकिन इस रिएक्शन को कराने के लिए हमें अल्ट्रावायलेट रेज भी डालनी पड़ती है। इस रिएक्शन को करवाने के लिए हमें इसके अंदर अल्ट्रावायलेट रेज भी डालनी पड़ती है। तो एक एच हटता है और एक सी एल लग जाता है। देखो इसमें से एक एच हटेगा और उसके बदले में एक सी एल लग जाएगा। अब ध्यान सुनो, यहाँ से एच निकला, यहाँ से सी एल, तो किसका लॉस हो जाता है, एच सी एल का। अब अगर आप दोबारा C H three C L के अंदर दोबारा से सी एल टू डाल दोगे तो एक एच और हट जाएगा। देखो एक एच और हट जाएगा और एक और सी एल लग जाएगा। अब एक एच यहाँ से हटा, एक सी एल यहाँ बच गया, तो एच सी एल। ये काम आप दोबारा कर सकते हो। कैसे, C H two C L two है, इसमें दोबारा से आप सी एल टू डालो in the presence of ultraviolet rays, ये एच हट जाएगा और एच हटने पे तीन सी एल लग जाएँगे, साथ में फिर से आपको एच सी एल मिल जाएगा। और क्या ये काम हम दोबारा कर सकते हैं? यस, एक बार आप इसे और कर सकते हो क्योंकि इसके पास एक एच और बचा हुआ है।
तो एक एच और हटा दिया तो यहाँ पे हमारा को मिल गया क्या, C H sorry C C L four और एच सी एल बाहर आ गया, है ना। नॉलेज के लिए बता दूं, नॉलेज के लिए इसे क्लोरोफॉर्म बोलते हैं, नाम सुना होगा आपने, कुछ तो गड़बड़ है दया, सी I D में पक्का ही सुना होगा आपने, बेहोश बेहोश करते हैं। और इसको कार्बन टेट्राक्लोराइड बोलते हैं, नॉलेज के लिए कार्बन टेट्रा क्लोराइड कहते हैं। लेकिन आप समझो हो क्या रहा है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में क्या हो रहा है कि एक हमारे पास हाइड्रोकार्बन है, उसके अंदर हम सी एल टू डाल रहे हैं अंदर प्रेजेंस ऑफ अल्ट्रावायलेट रेज, तो एच हट रहा है और वो सी एल लग रहा है, एच हट रहा है सी एल लग रहा है, एच हट रहा है सी एल लग रहा है, एच हट रहा है सी एल लग रहा है। तो इस रिएक्शन को हम लोग सब्सटीट्यूशन रिएक्शन जो है वो कह देते हैं, क्योंकि एक आ रहा है और दूसरा जा रहा है, ठीक है। जब आप इलेवेंथ में आ जाओगे तो इस रिएक्शन को आप फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन भी कहोगे, अभी तो नहीं, अभी तो आप इसको सिर्फ सब्सटीट्यूशन कह लो, लेकिन इसको आप फ्री रेडिकल हेलोजिनेशन रिएक्शन नाम से भी बुलाओगे। अभी आप छोड़ दो, अभी तो आप इसे कुछ भी कह लो। ओके डन है, पक्की बात है। तो ये कौन सी रिएक्शन हुई हमारे पास? पहली रिएक्शन आ गई कंबंशन, दूसरी आ गई एडिशन, तीसरी आ गई सब्सटीट्यूशन। अब वैसे तो मैंने आपको बताया इसमें डिहाइड्रेशन रिएक्शन भी है, लेकिन वो हम अल्कोहल में पढ़ेंगे कंसेप्ट्स अंडर टेन मिनट में, और इसके अंदर ऑक्सीडेशन भी है, है ना, एस्ट्रीफिकेशन भी है और सपोनिफिकेशन भी है। वो एस्ट्रीफिकेशन और सपोनिफिकेशन ये रिएक्शन इथेनोइक एसिड की है। तो एक video concept under ten minute ethanol की, जिसमें बची हुई रिएक्शन इथेनॉल की आएंगी, और एक concept under ten minutes ethanoic acid की, जहाँ पे इथेनोइक एसिड की रिएक्शंस आएंगी, ठीक है जी। तो अभी फिलहाल ये हमारे पास तीन रिएक्शन आ गए, कंबंशन, एडिशन, सब्सटीट्यूशन, है ना, ये आ गए, ठीक है। इनके रिएक्शंस को वहीं पे पढ़ लेंगे, डन। अब इस चैप्टर में और क्या आखिरी टॉपिक हमारे पास बचता है, और बचता है सोप्स एंड डिटर्जेंट्स, है ना। इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक, बस दस मिनट का काम और रह गया हमारे पास, फिर हम लोग सोप्स और डिटर्जेंट पढ़ के काम खत्म करेंगे। सबसे पहले मैं एक सवाल पूछता हूं आपसे, बहुत प्यारा सवाल है। आ, सवाल क्या है? सवाल है कि सोप्स क्या होते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं सोप्स और डिटर्जेंट की परिभाषा क्या होती है, तो आप परिभाषा शायद नहीं दे पाएंगे, क्योंकि इनकी परिभाषा आपको पता ही नहीं है। लेकिन अगर मैं सोप्स की परिभाषा दूं तो सोप्स की डेफिनेशन केमिकली कैसे दे सकते हैं? तो सोप्स की डेफिनेशन होती है long chain of fatty acids having सोडियम और potassium salts of carboxylic acid. अगर कार्बोक्सिलिक एसिड के सोडियम या पोटेशियम के सॉल्ट हों और वो बहुत लंबी फैटी एसिड की चेन के साथ बैठे हों तो उसे हम सोप कह देते हैं। और डिटर्जेंट भी बिल्कुल ऐसे ही होते हैं, बस डिटर्जेंट में सोडियम और पोटेशियम के सॉल्ट्स के बजाय अमोनियम के सॉल्ट्स हो जाते हैं ना। सेम है, डिटर्जेंट भी सेम ही होते हैं। हाँ ऑब्वियसली बात है, इन दोनों में बहुत फर्क होता है, लेकिन अगर डिटर्जेंट्स की बात की जाए तो ये भी सेम ही है, long chain of fatty acids having, बस फर्क ये है कि इनमें ammonium salts of carboxylic acid आ जाते हैं, बाकी सब कुछ सेम है। अब अगर मैं आपको बोलूं सोप के एग्जांपल दो, आप कहोगे लक्स आ गया, डव आ गया, पियर्ल आ गया, जो भी निरमा आ गया, वो बेटा कंपनी के नाम है ना। केमिकली सोप के एग्जांपल्स कौन कौन से होते हैं, जैसे कि सोडियम स्टीरेट, ये एक सोप का एग्जांपल है। अब आपने सुना भी नहीं होगा शायद ये नाम, मतलब अगर ये चैप्टर नहीं पढ़ा है तो। सोडियम पाल्मिटेट, और फॉर्मूला लिख दूंगा तो और ही मजा आ जाएगा आपको। अब सोडियम स्टीरेट का फॉर्मूला है C seventeen H thirty five C O O minus N A plus. अब ये याद करना, क्या ही कर सकते हैं। और sodium palmitate C fifteen H thirty one C O O minus N A plus. तो अब आप इसकी ना डेफिनेशन को देखो, long chain of fatty acid, ये लॉन्ग चेन है, सत्रह Carbon की चेन है भाई साहब, पंद्रह Carbon की चेन, सत्रह Carbon पंद्रह Carbon, जो कि फैटी एसिड से ही मिलते हैं आपको। फैटी एसिड मतलब मोस्ट ऑफ द केसेस में गायें, गायें तो नहीं, मोस्ट ऑफ द केसेस में एनिमल्स की चर्बी, बट ऑब्वियसली बात है हमेशा साबुन एनिमल की चर्बी से बने ज़रूरी नहीं है, आपको पता ही होना चाहिए, बट जनरली उससे बनते हैं। uh, इंडिया में थोड़ा सा uh, कम बनते होंगे, बट बनते तो वहाँ पे भी होंगे, ठीक है। चलो उस कंट्रोवर्सी में नहीं जाएंगे, लेकिन long chain of fatty acid, आप देखो सत्रह Carbon की चेन और पंद्रह Carbon की चेन, तो long chain of fatty acid है, साथ में कार्बोक्सिलिक एसिड सी ओ ओ, उसके सोडियम के सॉल्ट हैं या पोटेशियम के भी हो सकते हैं, इन्हें हम सोप कहते हैं। बस सोप और डिटर्जेंट में फर्क क्या है कि सोडियम के बजाय अमोनियम के सॉल्ट होते हैं। और भी बहुत फर्क है, लेकिन उससे पहले हम लोग बात करते हैं कि सोप कपड़ों को साफ कैसे करता है, सोप का क्लिनजिंग एक्शन कैसे होता है। तो स्ट्रक्चर ऑफ सोप को अगर हम लोग समझें, स्ट्रक्चर ऑफ सोप कि सोप एक्चुअली में दिखता कैसा है अगर हम माइक्रोस्कोपिक लेवल पे जाएं तो इसमें long chain of fatty acid होती है और कोने पे सोडियम का सॉल्ट बैठा होता है। ये लॉन्ग चेन होती है और ये सोडियम सॉल्ट होता है। इस वाले हिस्से को हम लोग हेड कह देते हैं और इस वाले हिस्से को हम टेल कह देते हैं, ठीक है जी। अब ये जो टेल है जो कि लॉन्ग Carbon की चेन होती है, लॉन्ग फैटी एसिड की चेन होती है, इसको पानी से नफरत होती है, इसलिए इसको हाइड्रोफोबिक फोबिक पार्ट भी कहते हैं। इसको पानी से नफरत क्यों होती है कभी पढ़ेंगे, लेकिन ये हाइड्रोफोबिक पार्ट होता है। लेकिन ये आयनिक है, इसमें आयंस होते हैं, इसको पानी से प्यार होता है, इसको इसलिए हाइड्रोफिलिक पार्ट कह देते हैं। इसको पानी से प्यार होता है इसलिए इसको हाइड्रोफिलिक पार्ट कह देते हैं। अब सोप के दो हिस्से होते हैं, हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक। अब ये कपड़ों को कैसे साफ करने में मदद करता है, हाइड्रोफोबिक पार्ट और हाइड्रोफिलिक पार्ट कपड़े को साफ करने में हमारी मदद कैसे करता है। तो मान लो एक कंटेनर है और इस कंटेनर के अंदर आपने पानी डाल रखा है, है ना, इस कंटेनर के अंदर आपने पानी लिया हुआ है। अब इस कंटेनर के अंदर एक कपड़ा पड़ा हुआ है और उस कपड़े के अंदर एक गंदगी पड़ी हुई है, जो ऑयल, ग्रीस, डर्ट की कोई गंदगी है, ये गंदगी है, इसमें ऑयल है, ग्रीस है, डर्ट है। बस एक बात आप ध्यान रखना कि जो पार्ट को, जैसे हाइड्रोफिलिक पार्ट है, ये वाटर लविंग है। हाइड्रोफिलिक का मतलब होता है वाटर लविंग और हाइड्रोफोबिक का मतलब होता है वाटर रिपेलिंग। इसको नफरत है पानी से, ये वाटर रिपेलिंग है। अब अगर इसको पानी से नफरत है तो ऑटोमेटिकली इसको ऑयल लविंग, ये ऑयल से प्यार हो जाएगा। क्योंकि देखो अभी मैं ऐसा समझा सकता हूँ, जिसको पानी से नफरत होती है उसको तेल से हमेशा प्यार होता है। क्यों? पानी और तेल आपस में दुश्मन है, तो पानी और तेल दुश्मन और ये पानी का दुश्मन। अब दुश्मन का दुश्मन हम्म दोस्त होता है। ये तरीका सही नहीं है, इसका ऑब्वियस बात है केमिकली कोई रीजन है, बट ये वाले पार्ट को तेल यानी ऑयल वाले हिस्से से बहुत प्यार होता है। अब जैसे मैं कोई कपड़ा डालूँगा पानी के अंदर तो उसका एक हिस्सा क्या होगा, हाइड्रोफोबिक। मैंने कपड़ा डाला, कपड़े में ये ऑयल डाला, अब मैंने इसके अंदर डाल दिया सोप बहुत सारा, तो सोप में एक हिस्सा हाइड्रोफोबिक है, इसको पानी से नफरत है लेकिन तेल से प्यार है, और ये हाइड्रोफिलिक है। अब होगा क्या कि यहाँ पे सोप के मॉलिक्यूल्स आ जाएँगे, लेकिन जो लॉन्ग चेन वाला हिस्सा है वो उससे जाके चिपक जाएगा, लेकिन ये हेड वाला हिस्सा पानी में रहना चाहेगा। क्यों? क्योंकि हेड वाले हिस्से को पानी से प्यार है, लेकिन ये जो लॉन्ग चेन वाला हिस्सा है इसको ऑयल से प्यार है। तो ऐसे ऐसे करके ये ऑयल के आसपास बैठ जाएँगे, ऐसे ऐसे करके ये ऑयल के आसपास बैठ जाएँगे। दोबारा से, ये तो माइक्रोस्कोपिक लेवल पे हो रहा है, दिख थोड़ी ना रहा है बे, लेकिन ये वाले हिस्से को ऑयल से प्यार है, तो जैसे ही इसको कपड़े में ऑयल दिखेगा ये आके बैठ जाएगा, चिपक जाएगा। और ये वाले हिस्से को पानी से प्यार है तो ये पानी में रहना चाहेगा, और एज अ रिजल्ट ये सारे सोप के मॉलिक्यूल्स यहाँ पे आके इकट्ठा हो जाएँगे और ये मिसल फॉर्म कर लेंगे। This is known as micelle. ये एक मिसल फॉर्म, पता नहीं डबल एल आता है एक एल आता है, एक बार चेक कर लेना, इसकी स्पेलिंग देख लेना, लेकिन ये मिसल फॉर्मेशन हो जाएगा। ये सारे सोप के मॉलिक्यूल्स इधर आके इकट्ठे हो जाएँगे। अब अगर यहाँ पे सोप के मॉलिक्यूल्स आके इकट्ठे हुए, अब आपको कपड़े को बाहर निकालना है और ऐसे करके झटका मारना है। ये क्योंकि ये मॉलिक्यूल बहुत हैवी हो चुका है, ये ऑयल को खींच के बाहर निकाल, न्यूटन्स फर्स्ट लॉ, झटका मारना इनर्शिया की वजह से ये ऑयल को खींच के बाहर निकाल देगा और कपड़ा हमारा साफ हो जाएगा।
बेसिक सी Science. तो ऑयल सोप के दो हिस्से हो गए, हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक। ये जो लॉन्ग चेन वाला हिस्सा है इसको तेल से प्यार होता है और इसको पानी से, और ये जब पानी में जाते हैं तो मिसल फॉर्मेशन कर देते हैं। अब मैं इसको थोड़ा जल्दी जल्दी बोल के लिखवा देता हूं, अगर आपको लिखना है तो लिख लो। Whenever a cloth having oil, grease, dirt is dipped in soap solution, is dipped in soap solution, then hydrophilic part, then hydrophilic part tends to remains in water, whereas hydrophobic part is attracted by a magnet. Oh, <laughs> magnet कह रहा हूँ. Whereas hydrophobic part is attracted towards that oil and grease dirt. All the soap molecules gather around this dirt. All the soap molecules gather around this dirt and form micelle, and form micelle. And now by giving a mechanical jerk, micelle can extract this oil or dirt from the cloth. Okay, simple है। अब जाते जाते एक सवाल पूछ रहा हूं, इसका आंसर मैं ही दूंगा। मतलब अगर सोप ये काम करता है तो सोप और डिटर्जेंट में फर्क क्या है? देखो, दो प्रकार का वाटर होता है, एक होता है हार्ड वाटर और एक होता है सॉफ्ट वाटर। एक होता है हार्ड वाटर और एक होता है सॉफ्ट वाटर। अगर मैं इसके बारे में भी एक लाइन लिखी दूं, क्योंकि जब पढ़ ही रहे हैं तो फिर पढ़ ही लेते हैं। अब दो प्रकार का पानी होता है, एक होता है हार्ड वाटर और एक होता है सॉफ्ट वाटर। अब हार्ड वाटर में क्या होता है भाई, कंटेन्स मैग्नीशियम और कैल्शियम के सॉल्ट्स। इनके अंदर मैग्नीशियम और कैल्शियम के सॉल्ट्स होते हैं, मैग्नीशियम और कैल्शियम के सॉल्ट्स होते हैं। इसमें नो मैग्नीशियम और कैल्शियम सॉल्ट, इनमें मैग्नीशियम और कैल्शियम के सॉल्ट्स नहीं होते, जिसके कारणवश अब अगर पानी में पहले से मैग्नीशियम और कैल्शियम के सॉल्ट होंगे तो सोप ना जाके उन सॉल्ट से रिएक्ट हो जाएगा और क्लिनजिंग एक्शन शो नहीं कर पाएगा। तो इसमें soaps can't show cleansing action. Hard water में क्लींजिंग एक्शन सोप नहीं शो कर सकते, लेकिन ध्यान दीजिएगा डिटर्जेंट जो हैं वो कर सकते हैं। सॉफ्ट वाटर में सोप और डिटर्जेंट, अच्छा सोप और डिटर्जेंट दोनों का क्लींजिंग एक्शन का काम बिल्कुल सेम ही है। बस यार पता तो था कि सोप में यहाँ पे Na लगा हुआ है तो वहां पे अमोनियम लगा हुआ है, और प्लस एक नुकसान होता है, जो डिटर्जेंट होता है ना वो नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं, डिकम्पोज नहीं होते, तो हमारे एनवायरनमेंट को बहुत पॉल्यूट करते हैं। बट ठीक है, soap and detergent both can show क्लिनजिंग एक्शन, दोनों अपना क्लिनजिंग एक्शन शो कर सकते हैं, ये बात ध्यान रखिएगा सॉफ्ट वाटर में। तो अगर पानी सॉफ्ट है तो आप सोप का भी इस्तेमाल कर सकते हो, डिटर्जेंट का भी, लेकिन अगर पानी हार्ड है तो आपको सिर्फ डिटर्जेंट का ही इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि सोप जो है वो उन सॉल्ट के साथ रिएक्ट हो जाएगा और स्कम बना देगा, जो कि क्लिनजिंग एक्शन शो नहीं कर पाएगा। तो सोप अगर ऐड हुआ किसके साथ, हार्ड वाटर के साथ, अगर सोप जाके रिएक्ट हुआ किसके साथ, हार्ड वाटर के साथ, तो स्कम बना देगा और फिर कोई काम का नहीं रह जाएगा सोप और अपना क्लिनजिंग एक्शन शो नहीं कर पाएगा। डन है, ये चैप्टर खत्म हो गया है क्या? कह सकते हो हाँ, लेकिन मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, ये मिस मत कर देना, गालियां मत लिख देना कमेंट सेक्शन पे। ये दो हिस्से मैंने अभी आपको नहीं कराए हैं क्योंकि ये कंसेप्ट अंडर टेन मिनट्स के अंदर आएंगे, मजेदार विद experiments, ठीक है। तो फाइनली Carbon and its compound हमारा चैप्टर खत्म होता है। अगर इसमें कुछ छोटे मोटे टॉपिक इन केस कहीं पे मिस हो गए हो तो उनको हम क्वेश्चंस की फॉर्म में कवर करेंगे। संडे को आ रहा हूं मैं, संडे को आ रहा हूं मैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके, और दिमाग खुलेगा जब इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किए जाएंगे, लेकिन तब तक ये चैप्टर आपको कंप्लीट करके रखना है। तो मिलते हैं, अ, अगले लेक्चर में, और बस प्यार बनाइए रखिए। Thank you so much, thank you.